नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर इस लाइव सेशन में। Welcome everyone, I hope you people are doing good. Am I audible and visible to you guys? क्या हम आपको बेहतरीन तरह से दिखाई सुनाई दे रहे हैं? गुड इवनिंग, हाय नम्रा, और फिर अगला नाम बहुत कठिन है, पता नहीं क्या है, सितास्क, सितास्क, अरे आसान नाम क्यों नहीं रखते हो? सलायतुन निशा, ओम प्रकाश चौधरी, संजीव, जसवीर, कुमुद, वर्षा, सिमरन, पल्लवी, अभिषेक, Suranali, Suranali, Shivam and many others. Welcome to this session. Good evening everyone. तो आज है हमारे पास में chapter gender religion and caste, class 10th civics का chapter नंबर 3, civics का chapter number 3, gender religion and caste, one of the most amazing chapter. बताइए, दिखाई सुनाई दे रहा हूं मैं आपको? हाय अथर्व। चलिए तो शुरू किया जाए आज का कार्यक्रम। स्लो मोड ऑन करो भैया, स्लो मोड ऑन नहीं है क्या? मारपीट मच गई चैट में, क्योंकि आज मतलब ऐसा कि जितना पूछा जाए उतने में जवाब दे पाए बच्चे। ठीक है, स्टार्ट कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो, तो Gender Religion Caste है आज हमारे पास में chapter. राम राम भाई सारिया ने, आज है हम हमारे 10 डे चैलेंज के डे नंबर 9 पे, एक और दिन Half yearly खत्म, ठीक है। और सरप्राइज सेशन का भी अनाउंसमेंट कर देता हूं मैं आज ही, अभी तुरंत, क्या कि 26 तारीख तक हमारे 10 के 10 chapter के One Shot Revision हो जाएंगे। 27 तारीख को इन 10 chapter में जो जो मैप वर्क का मटेरियल है, जैसे नेशनलिज्म इन इंडिया से मैप वर्क है, रिसोर्स एंड डेवलपमेंट से है, इससे कोई मैप वर्क नहीं है, और वाटर रिसोर्सेज, तो ये 3 chapter जो है ना स्टार बना दें, रिसोर्स एंड डेवलपमेंट, ठीक है, नेशनलिज्म इन इंडिया और वाटर रिसोर्सेज, इन तीनों chapter का मैप वर्क मैं करवा दूंगा आपको, ठीक है। इसके अलावा आपको मैप वर्क अगर और किसी chapter, देखो वैसे तो अब हम देखेंगे ना तो हर chapter किसी किसी, मैंने बताया कि एक बच्चे का मिला है, सिर्फ 2 chapter छोड़ के सब आ रहे हैं Half yearly में, तो मैं वही कह रहा हूं बैटल्स पे फोकस मत करो, अल्टीमेट वॉर जीतेंगे। लेकिन अभी के लिए इतना है कि ये जितना chapter करवाएं इनका मैप वर्क Half yearly का मैप, मैप वर्क के नाम से करवा दूंगा। वाटर रिसोर्सेज का एग्जाम पैक कल मिल रहा है, ठीक है, कल वाटर रिसोर्सेज का लाइव भी हो जाएगा, एग्जाम पैक भी दे दूंगा, निश्चिंत होते हैं, ठीक है, ओके। शुरू किया जाए तो Class 9th मिल रहा है अपन इलेक्टोरल पॉलिटिक्स के साथ 8:45 पे। Chapter है Gender Religion and Caste. हाथ पैर घड़ी कर लो, NCERT सामने रख लो, दिमाग पूरा इधर फोकस करना, ठीक है, और सारी चीजों को अच्छे से समझते चलना। 3 शब्दों पर यह chapter टिका है। कौन कौन से शब्द हैं? Gender, ठीक है, Religion and Caste. गलत आ रहे हैं वो एक एक से, ऐसे आना चाहिए, gender, डिशिंग, डिशिंग, Religion और Caste. तो खैर gender की बात करें तो gender is something natural, gender is something नेचुरल, ठीक है, gender is something natural question mark. तो Gender Religion Caste वाला ये जो chapter है ना, तो gender डिवीजन को हम ऐसे कहेंगे कि यूनिवर्सल है, नेचुरल की जगह ऐसे कहूँ कि यूनिवर्सल है तो सही, ज्यादा सही रहेगा। तो gender वाले एस्पेक्ट को हम chapter पे समझेंगे। मतलब chapter बड़ा, देखो कभी-कभी ऐसा होता है ना chapter बहुत बड़े हैं या फिर chapter में बहुत सारी चीजें कैसे पढ़े, तो वहाँ सीधा तरीका रहता है कि chapter को अलग-अलग हिस्सों में बांट दो, और ऐसे chapter परफेक्ट एग्जाम्पल है हिस्सों में बांटने वाले। कैसे कि आप chapter में सिर्फ gender वाला एस्पेक्ट अगर देखोगे तो आपको जानने को मिलेगा कि पब्लिक प्राइवेट डिवीजन क्या चीज है gender के कंटेक्स्ट में, आपको देखने को मिलेगा कि विमेन क्या-क्या डिस्क्रिमिनेशन फेस कर रही है, और लास्ट में विमेन का पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन कैसे उनकी परेशानियों से ऊपर आने में उनकी मदद कर सकता है। Gender Religion and Caste में gender वाले एस्पेक्ट में आपको इतना पढ़ना है बस, ये gender से जुड़ी हुई चीजें। फिर आ जाओ रिलीजन, तो रिलीजन और पॉलिटिक्स के कंटेक्स्ट में देखो ये हर चीज हम डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स बुक में पढ़ रहे हैं, तो पॉलिटिक्स के कंटेक्स्ट में पढ़ना है कि gender कैसे पॉलिटिक्स में क्या स्थिति है, क्या समस्या है और क्या किया जा सकता है समस्याओं से ऊपर आने के लिए। वही चीज अब रिलीजन की बात करें तो रिलीजन में हम क्या देखेंगे कि धर्म जो है, धर्म कैसे एक बहुत इंपॉर्टेंट की पॉइंट बन जाता है when it comes to politics, ठीक है। तो रिलीजन एंड पॉलिटिक्स का कंटेक्स्ट समझेंगे, वहाँ पे कम्युनलिज्म एक उसका अगली फेस है, कम्युनलिज्म को समझेंगे, और कम्युनलिज्म के साथ साथ में अगर समस्या है कम्युनलिज्म तो हमारा अप्रोच क्या है कि समस्या पे नहीं समाधान पे फोकस करेंगे, तो सेकुलर स्टेट उसका सोल्यूशन हो जाएगा। फिर लास्ट में Caste वाला एस्पेक्ट जो रहेगा, तो Caste एंड पॉलिटिक्स पढ़ेंगे कि Caste और पॉलिटिक्स का क्या मेल मिलाप है। Caste system is very unique to India, और साथ ही साथ Caste इनइक्वालिटीज कैसे इंडिया में एग्जिस्ट करती है। फिर caste in politics and politics in caste. Bablu, Bablu OP in the chat, ठीक है। तो वो सारी चीजें हमारे chapter में हम क्या करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं। तो chapter की रूपरेखा जो है बड़ी सीधी और सटीक है इस chapter में, ठीक है। पैटर्न सिंपल पैटर्न है कि ये gender के एस्पेक्ट, ये रिलीजन के एस्पेक्ट, gender के पॉलिटिक्स में एस्पेक्ट को हाईलाइट करना पॉजिटिव है, रिलीजन के एस्पेक्ट्स को देखा जाए तो नेगेटिव सेंस में रिलीजन का यूज किया जा रहा है, और Caste का पॉलिटिक्स में इस्तेमाल करना पॉजिटिव भी है नेगेटिव भी है, दोनों चीजें हैं, ठीक है। अगर यहाँ तक सारी चीजें क्लियर हैं तो आगे बढ़ते हैं सवाल के साथ में। उठा के मार दिया जाए एक पोल बहुत जोर से, बताओ, ठीक है, पोल, ठीक है। सवाल देखा, लेक्चर कितना बड़ा होगा जब तक chapter कंप्लीट नहीं होगा, most probably 1 hour 5-10 minutes plus minus करो, ठीक है। तो कॉलम ए में दिया गया system that values men more than and gives them power over women, patriarchy होता है। ए का डी होना चाहिए, ए का डी ये दो ऑप्शन में है, तो इन दोनों में से कुछ होगा, ये दोनों तो आंसर होंगे नहीं। फिर क्या है, laws that deals with the marriage and divorce, family laws, ठीक है, तो 2 का सी होना चाहिए, 2 का सी इन दोनों में से कुछ होगा। 3 का new generation takes up the occupation other than their ancestors, occupational mobility, 3 का बी, 3 का बी मिल गया हमें, C is the right answer. What do you guys say? C, डिसेंट्रलाइजेशन इन पॉलिटिक्स का मतलब ये होता है, C is the right answer, क्योंकि आप क्या देख रहे हैं, shift of population from rural to urban area, urbanisation होता है, हमें पता है कि शहरीकरण, ठीक है। तो यहां पे C is the right answer, good. अब थोड़ा सा वाटर टेस्टिंग हो गई तो सीधे कूद पड़ते हैं। डिसेंट्रलाइजेशन किसी ने पूछा था, तो डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब जब पावर को शेयर करते हैं, कहां से, जब आप पावर को शेयर करते हैं आ, सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट से लेके लोकल लेवल पे, ठीक है। चलो फाइन, ओके। तो अब अगर आगे बढ़े, gender एंड पॉलिटिक्स से शुरू करें तो gender is considered as natural and unchangeable, but there is a difference. There are two things, एक होता है सेक्स और दूसरा होता है gender. अब gender जो है ना, तो gender क्या है ना, वो सोसाइटल कंस्ट्रक्ट है। सेक्स नेचुरल होता है। सेक्स नेचुरल कैसे होता है, तो जब एक व्यक्ति पैदा होता है तो बायोलॉजिकली वो कुछ ऑर्गन्स के साथ पैदा होता है, तो उस हिसाब से हम किसी को मेल कहते हैं, किसी को फीमेल कहते हैं। लेकिन gender जो है, तो gender क्या है, वो क्वालिटीज हम जो एस्क्राइब कर देते हैं मेल और फीमेल के साथ, वो gender होता है। बहुत अच्छे समझना, सेक्स और gender are two different things. Gender is societal construction whereas sex is associated with the biology, ठीक है। और हम क्या करते हैं, सेक्स और gender को इंटरचेंजेबली यूज कर लेते हैं। हम gender को कंस्ट्रक्ट करते हैं। कैसे कंस्ट्रक्ट करते हैं gender को? जैसे हम बोलते हैं कि लड़का है तो रोएगा नहीं, लड़की है तो उसको पिंक कलर पसंद होगा, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है, मैंने पिंक, मतलब ये पिंक के शेड है, कोई सा टी शर्ट पहन ली, तो क्या हो रहा है ना, हम क्वालिटीज को सेक्स के साथ एसोसिएट कर देते हैं कि हाँ मेल्स के लिए ये सारी चीजें हैं, फीमेल्स के लिए ये सारी चीजें हैं, जो कि क्या है, जो कि एक तरह से स्टीरियोटाइप बनाने जैसा है, जो कि स्टीरियोटाइप बनाने जैसा है। तो अब जैसे अगर हम देखें यहाँ पे, अब जैसे अगर हम यहां देखें तो आपको ये समझना होगा कि ये जो gender इश्यूज है ये कितने डीपली रूटेड है हमारी सोसाइटी में, ठीक है। gender कंस्ट्रक्शन जो है तो कितना डीपली रूटेड है, ठीक है। However it is not based on biology. तो gender एक नेचुरल और अनचेंजेबल कंसीडर चीज समझी जाती है, बाकी gender ऐसा नहीं है कि वो नेचुरल और अनचेंजेबल है, it is based on biology, ठीक है। Rather it is a social expectation, ठीक है। It is not based on biology, rather it is a social expectation and stereotype. तो gender बायोलॉजिकल बेस्ड नहीं है, लोग उसे नेचुरल और अनचेंजेबल मानते हैं कि पुरुष हैं तो उन्हें तो मूछ रखना ही पड़ेगी, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है कि बायोलॉजी को आप सोसाइटल एक्सपेक्टेशंस के साथ में क्या कर देते हो, फिक्स कर देते हो। तो वो gender स्टीरियोटाइप्स बनाना हो गया, सोशल एक्सपेक्टेशन सेट करना हो गया। और उसका नुकसान क्या है, उसका नुकसान ये है कि फीमेल, ठीक है, फीमेल सेक्स जो है तो वो क्या करती है, वो डिस्क्रिमिनेशन सफर करती है उसके चलते। उसके चलते कैसे, तो पब्लिक प्राइवेट डिवीजन हो गया। क्या gender ऐसे कंस्ट्रक्ट किए गए कि घर के अंदर के सारे काम कौन करेंगी, महिलाएं करेंगी, और घर के बाहर के सारे काम पुरुष करेंगे। अब ऐसा नहीं है कि महिलाएं घर के बाहर काम नहीं कर सकती और घर के अंदर के काम करने में पुरुष कम पुरुष हो जाएंगे, लेकिन सोसाइटल एक्सपेक्टेशंस में जो मेल gender बनाया गया है, तो मेल gender को सोसाइटल एक्सपेक्टेशंस में ऐसा समझा गया कि वो पुरुष प्रधान समाज है, तो पुरुष प्रधान समाज में पुरुष घर का मुखिया होगा, वही बाहर काम करने जाएगा, वही घर का पालन पोषण करेगा। लेकिन मतलब वही काम महिला भी कर सकती है, पर सोसाइटल एक्सपेक्टेशन के चलते वो जो gender कंस्ट्रक्शन हुआ है, क्या देखने को मिलता है कि एक पब्लिक प्राइवेट डिवीजन बन गया। अब जब पब्लिक प्राइवेट डिवीजन बन गया तो उसके चलते आपको यह समझ में आता है कि सेक्सुअल डिवीजन ऑफ लेबर है। पब्लिक प्राइवेट डिवीजन मतलब क्या है कि roles and responsibilities of male and female are, ठीक है, male and female are specifically ascribed. कैसे मेल एंड फीमेल की पब्लिक क्वालिटीज स्पेसिफिकली कैसे एस्क्राइब कर दिए कि ये बता दिया आपको सेक्सुअल डिवीजन ऑफ लेबर में कि मेल जो होंगे तो उनका काम घर के बाहर होगा, पैसे कमाने वाला होगा, फीमेल जो होंगे तो उनका काम घर तक ही सीमित होगा, समझ गए, उनका काम घर तक ही सीमित होगा। फिर क्या है, domestic work perform by women is not valued. और अब जब विमेन का काम घर तक ही सीमित होगा तो उनके द्वारा जो काम किया जाएगा उस काम की उतनी वैल्यू नहीं होगी, ऐसा माना जाएगा कि इट इज देयर रिस्पॉन्सिबिलिटी. खाना बनाना है तो कोई बड़ा काम नहीं है, वो महिलाओं का ही है, महिला ही करेगी, ऐसा माना जाता है, ठीक है, ऐसा माना जाता है। तो इसके चलते आपको क्या देखने को मिलता है, इसके चलते आपको देखने को मिलता है कि ये पब्लिक प्राइवेट डिवीजन जो हो रहा है, इस पब्लिक प्राइवेट डिवीजन के चलते, इस पब्लिक प्राइवेट डिवीजन के चलते विमेन जो है तो वो डिस्क्रिमिनेशन फेस करती है, ठीक है, वो डिस्क्रिमिनेशन फेस करती है। पोल अब बंद हुआ क्या, ठीक है, 53% बच्चों ने सी आंसर दिया। तो इसके चलते विमेन डिस्क्रिमिनेशन फेस करती है। अब, अब आपको यह भी देखने को मिल रहा है कि पब्लिक प्राइवेट डिवीजन है तो women are limited to the private domain, private domain तक जब वो सीमित कर दी गई तो उस कारण से क्या है कि उनका पब्लिक में रिप्रेजेंटेशन भी नहीं है, पॉलिटिक्स में मेल डोमिनेट कर रहे हैं, फीमेल नहीं है, ठीक है। तो इसके चलते क्या होता है कि उनके इंटरेस्ट में भी कोई बात नहीं कर रहा है, उनके वेलफेयरमेंट के लिए, उनके अपलिफ्टमेंट के लिए भी कोई बात नहीं कर रहा है। तो उसी के चलते क्या होता है, उसी के चलते विथ टाइम जब महिलाएँ इकट्ठी हुई तो उन्होंने इस मुद्दे को पॉलिटिक्स में उठाना शुरू किया, इस मुद्दे को उन्होंने पॉलिटिक्स में उठाना शुरू किया। और वो व्यक्ति जो पुरुष और महिला दोनों के समान अधिकारों की बात करता है, ठीक है, तो वो क्या कहलाता है, वो व्यक्ति जो है वो फेमिनिस्ट कहलाता है। और उसके एडवांटेज क्या हुआ है पता है, जब विमेन के साथ जो डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था पब्लिक स्फीयर में, प्राइवेट स्फीयर में, उन इश्यूज को जब हाईलाइट करना शुरू किया गया तो उसका एडवांटेज ये हुआ कि विमेन एज ए इशू को क्या किया गया, विमेन एज ए इशू को रेज किया गया, ठीक है, विमेन एज ए इशू को रेज किया गया। और यहां पे जो व्यक्ति विमेन और मेन दोनों की इक्वालिटी की बात करता है वो व्यक्ति क्या कहलाता है, फेमिनिस्ट कहलाता है, ठीक है। और इस तरह से फेमिनिस्ट मूवमेंट स्टार्ट हुए, ठीक है। टेक ए आई जीरो नाइन, ठीक है, क्या हो गया भाई साहब, तुम क्यों सुपर चैट डाल रहे हो, मतलब क्या पूछना चाह रहे हो, डाल रहे हो तो कुछ पूछ लो, क्या पूछना चाह रहे थे, ठीक है। पहले पढ़ा रहा हूं जब उस पर फोकस करना तो, लेकिन तो अब जैसे अगर हम देखें यहाँ पे फ्लो टूटता है और कुछ नहीं, ठीक है। तो जैसे अगर हम यहां देखें, यहां तक चीजें समझ में एक बार कनेक्ट करवा दूं, gender को नेचुरल अनचेंजेबल माना जाता है, लेकिन it is not based on biology, but अब क्योंकि सोसाइटल एक्सपेक्टेशन है, स्टीरियोटाइप्स है, तो उसके चलते आपको देखने को मिलता है, उसके चलते आपको देखने को मिलता है कि पब्लिक प्राइवेट डिवीजन डेवलप हुआ, जहां पे सेक्सुअल डिवीजन ऑफ लेबर देखने को मिलता है कि विमेन जो है घर के अंदर के काम करेंगी, मेन जो है घर के बाहर के काम करेंगे। और इसी के चलते आपको क्या देखने को मिलता है कि, अ, विमेन का पब्लिक लाइफ में, स्फीयर में कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है, कोई उनका इंटरेस्ट रखने वाले वा-, वाला नहीं था। और जब इन इश्यूज को हाईलाइट किया गया पॉलिटिक्स में, तो उससे कहीं ना कहीं विमेन के राइट्स के ऊपर, विमेन के, अ, इक्वालिटी के ऊपर अवेयरनेस डेवलप हुई, अवेयरनेस डेवलप हुई। और जब विमेन के इक्वालिटी के ऊपर अवेयरनेस डेवलप हुई तो उसे क्या कहा गया, तो उसे फेमिनिस्ट मूवमेंट कहा गया। और एक वो व्यक्ति जो, जो मेल और फीमेल दोनों की इक्वल राइट्स में बात करता है, ऐसा नहीं कि फेमिनिज्म के नाम पे आप महिलाओं को ज्यादा तवज्जो दे रहे हैं पुरुष से, तो वो तो वही हो गया कि आंख के बदले आंख ले ली और विश्व को अंधा कर दिया। तो फीमेल और मेल दोनों बराबर हो, ऐसा ना हो कि फीमेल को एक्स्ट्रा एडवांटेज दिया जाए, ठीक है। तो वो फेमिनिस्ट होते हैं, feminist are those who believed in the equal rights of both male and female, ठीक है। And this help to improve the women's role in public life. और इससे फेमिनिस्ट मूवमेंट से कहीं ना कहीं पब्लिक लाइफ में विमेन की स्थिति सुधरी है। जैसे आप देखेंगे तो हमारे देश में उतनी ना सुधरी हो, लेकिन Scandinavian countries, Norway, Sweden, Finland, यहां पे पॉलिटिक्स में विमेन का रिप्रेजेंटेशन मेन से ज्यादा है, ठीक है। तो इस तरह से विमेन का पार्टिसिपेशन पब्लिक लाइफ में बढ़ा है, ठीक है। अब जैसे देखेंगे, लेकिन हमारे देश में क्या स्थिति है, तो हमारे देश में अगर देखा जाए क्या स्थिति है, तो, uh, still due to the male dominated and patriarchal nature of our society, हमारा समाज जो है तो पुरुष प्रधान समाज है, ठीक है। हर सोसाइटी, जैसे यूरोपियन सोसाइटी थोड़ी ऐसे प्रोग्रेसिव हो गई, कैसे कि gender इक्वालिटी में उन लोगों ने बहुत कुछ अचीव कर लिया है, ठीक है। gender इक्वालिटी में जो यूरोपियन सोसाइटी है, यूरोपियन सोसाइटी ने बहुत अचीव कर लिया gender इक्वालिटी में। हमारी सोसाइटी में आज भी आपको क्या देखने को मिलता है कि मेल डोमिनेशन वाला पार्ट आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब वो जो मेल डोमिनेशन वाला पार्ट देखने को मिल रहा है, तो उसके चलते आपको क्या देखने को मिलता है कि जो patriarchal nature of our society है, इसका डिसएडवांटेज ये है कि विमेन आज भी डिस्क्रिमिनेशन और ऑपरेशन फेस करती है in various aspects of the life. अब विमेन ऑपरेशन और डिस्क्रिमिनेशन कहां फेस करती है, ये आ गया आपका सवाल। अलर्ट, ध्यान दो, क्या सेक्सुअल डिवीजन ऑफ लेबर क्या होता है, सेक्स और gender में डिफरेंस क्या होता है, फेमिनिस्ट क्या होता है, ठीक है, वो सारे कीवर्ड्स क्वेश्चन के फॉर्म में। और एक बड़ा क्वेश्चन यहां ये बनेगा, what are the discriminations and oppressions faced by women still in our society, ठीक है, what are the different aspects where women face discrimination. किसी भी तरह से सवाल आए तो बनना चाहिए। क्या है सवाल, ये आया सवाल, मतलब सवाल आ गया समझ में कि विमेन डिस्क्रिमिनेशन ऑपरेशन कैसे फेस कर रही है, क्यों फेस कर रही है। तो पहला पॉइंट कि लिटरेसी रेट की अगर बात करें तो लिटरेसी जो है विमेन की मेन की अपेक्षा कम है। लिटरेसी रेट में अगर जैसे आप देखेंगे तो मात्र 54% ही विमेन लिटरेट है, वेरस वो मेल के कंटेक्स्ट में देखा जाए तो मेल में लिटरेसी रेट ज्यादा है, ठीक है। और ऐसा क्यों है? क्योंकि ड्रॉप आउट रेट जो है ना तो वो विमेन के ज्यादा है। जैसे एक फैमिली में अगर आप देखेंगे तो parents will prefer to send their male child to the school. ऐसा माना जाता है घर का बेटा है, कल को हमारा बुढ़ापे का सहारा बनेगा, हाँ लड़की तो तुम्हें बुढ़ापे में गला दबा देगी, ऐसा कुछ नहीं होता ना। लेकिन क्या होता है, due to the patriarchal society, due to the patriarchal society आपको क्या देखने को मिलता है कि ड्रॉप आउट रेट जो है वो लड़कियों के ज्यादा है। अगर पढ़ाई बंद करने की बारी आती है तो पहले लड़कियों की कराई जाती है, और उस कारण से क्या होता है कि लिटरेसी रेट जो है फीमेल का कम है। तो this is one point, this is one aspect where the women face discrimination. Second, work proportion of women among the highly paid and valued job is still very small. Working hours बहुत ज्यादा है। और अब क्या हो रहा है कि अब जॉब्स की अगर बात की जाए ना, तो जो हाईली पेड जॉब्स हैं वहां पे मेल का डोमिनेशन आपको ज्यादा देखने को मिलेगा। विमेन जो है हाईली पेड जॉब्स में विमेन का प्रपोर्शन कम है। इनफैक्ट विमेन उसी काम को जिसे आप देख रहे हैं ज्यादा समय दे रही है तो भी विमेन को उतना पैसा नहीं मिल रहा है। इनफैक्ट विमेन के ऊपर डबल बर्डन ऑफ वर्क होता है। कैसे? बाहर काम कर रही है वो काम के पैसे मिल रहे हैं जो कि पुरुष से कम मिल रहे हैं, लेकिन उसके बाद में घर के घर आके घर की जिम्मेदारियां भी विमेन ही संभालेगी, ठीक है। तो proportion of women among the highly paid and valued job is still very small, ठीक है। प्रपोर्शन जो है विमेन का वो बहुत कम है। समझ गए? आगे बढ़ते हैं। अगला क्या है? अगला जैसे देखेंगे तो the equal remuneration act of 1976, 1976 का इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट है। इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट ये कहता है कि मेल और फीमेल सबको इक्वल पैसा मिलना चाहिए। उसके बावजूद भी आपको क्या देखने को मिलता है? However women are paid less than men in many areas, ठीक है। बहुत सारे एरियाज में आप जैसे आप देखोगे तो इंडियन क्रिकेट टीम बीसीसीआई की अगर हम बात करें तो बीसीसीआई ने रिसेंटली कुछ एक साल पहले, एक साल के अंदर अंदर की बात बता रहा हूं, मेन और विमेन क्रिकेट प्लेयर्स की सैलरी बराबर करी है। उसके पहले तक क्या था, विमेन क्रिकेट प्लेयर्स को आ, पैसे कम दिए जाते थे when compared with the men cricket players, ठीक है। तो ऐसा तो नहीं है कि विमेन क्या बोलते हैं ट्रायल बॉल खेलती थी, खेलती तो वो भी क्रिकेट थी ना, लेकिन सोचो कंट्री में जहां पे क्रिकेट को कितना ग्लोरीफाई किया जाता वहां पे ये स्थिति थी। तो इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट होने के बावजूद भी मेन और, अरे एक सिंपल केस देख लो ना, जब मूवीज बनती है तो मूवीज में मेल एक्टर को पैसा ज्यादा मिलता है फीमेल एक्टर की अपेक्षा। एक्टिंग तो दोनों कर रहे हैं, ठीक है, एक्टिंग तो दोनों कर रहे हैं। तो ये ये आपको दर्शाता है कि किस तरह से एक मेल डॉग, बॉलीवुड तो अपने आप को कितना प्रोग्रेसिव बताता है ना, यहाँ प्रोग्रेसिव है, ठीक है, कोई प्रोग्रेसिव नहीं है। क्यों? क्योंकि आप देख लो वहां पे भी आपको पेट्रियार्की देखने को मिल रही है कि male female actors are mostly male lead female actors are paid less when compared with the male lead actors, समझ गए? तो ये यहां पे विमेन डिस्क्रिमिनेशन फेस करती है। फिर आता है sex selective abortion, decline in the sex ratio. Country में आपको देखने को मिलेगा सेक्स रेशियो क्या होता है, the number of female per thousand male, ठीक है। तो थाउजेंड के सैंपल साइज का प्रोपोर्शन लेंगे अगर मेल्स का, तो उसके कंपैरिजन में विमेन कितनी पॉपुलेशन में है, तो कहीं कहीं पे आपको 850 तक देखने को मिलेगा कि 850 मतलब 8.5 इज टू 10 वाला रेशियो चल रहा है, ठीक है। तो दिस इज रियली अलार्मिंग, जहां पे आपको ऐसा देखने को मिल रहा है कि सेक्स सेलेक्टिव अबॉर्शंस होते हैं, parents prefer to have male child, और भ्रूण हत्याएं हो जाती है पेट में ही, आ, क्या बोलते हैं कि आ, क्या फीमेल गर्ल चाइल्ड अगर डिटेक्ट हो जाती है तो उसको मार दिया जाता है। ये एक डिस्क्रिमिनेशन है, डिस्क्रिमिनेशन सोसाइटी में फेस कर रही है फीमेल्स, आने से पहले भी फेस कर रही है फीमेल्स। साथ ही साथ क्या है, अब सोसाइटी में आप harassment, exploitation and violence against the women, domestic violence के केस देख रहे हैं। तो all these points prove that despite the progress made in the past decades और सेंचुरीज, ठीक है, हमारी सोसाइटी में आज भी आपको कहीं कहीं पे आपको क्या देखने को मिलता है कि पेट्रियार्कल नेचर होने के कारण इन एस्पेक्ट्स पे विमेन डिस्क्रिमिनेशन फेस कर रही है। अब समस्या है, समस्या पे नहीं समाधान पे फोकस करना है, ठीक है। तो समस्या पे नहीं समा-, समाधान पे फोकस करना है। तो how the situation can be improved, point ये कि सिचुएशन कैसे इंप्रूव किया जा सकता है। तो political representation of women is the one answer to this. मतलब मैंने क्या बताया कि पब्लिक प्राइवेट डिवाइड हो गया, पब्लिक प्राइवेट डिवाइड के चलते women are restricted to the household work, ठीक है, उनको सीमित कर दिया कि आप घर तक के ही काम संभालो। अब उसके चलते क्या देखने को मिलता है, उसके चलते देखने को मिलता है कि वो बाहर ही नहीं निकल पाई, बाहर ही नहीं निकल पाई तो वो पब्लिक लाइफ में उतनी एक्टिव नहीं है, पब्लिक लाइफ में उनका रिप्रेजेंटेशन नहीं है। तो अब जब पब्लिक लाइफ में वो एक्टिव नहीं है, रिप्रेजेंटेशन नहीं है, जैसे just to give you the context क्या है कि कंट्री का अभी तक का हाईएस्ट विमेन का पार्टिसिपेशन पॉलिटिक्स में नेशनल लेवल पे लोकसभा में 14% है, जो पिछले इलेक्शन 2019 में आपको देखने को मिला। और इसी के चलते करंट से कनेक्ट करो, इसी के चलते जो विमेन रिजर्वेशन बिल पास किया गया है तो उसको क्या माना जाता है, विमेन रिजर्वेशन बिल को यह माना जाता है क्या कि इस विमेन रिजर्वेशन बिल का ही आ, मतलब इससे हम एक लीप ऑफ फेथ ले सकते हैं क्या कि अब विमेन का रिप्रेजेंटेशन पॉलिटिक्स में बढ़ेगा तो विमेन की स्थिति सुधरेगी, उनके मतलब उन विमेन या फिर फीमेल gender का जब एक प्रपोर्शन बढ़ेगा पार्लियामेंट में तो उससे फीमेल gender के अपलिफ्टमेंट के लिए, ठीक है, उनके अगेंस्ट में जो डिस्क्रिमिनेशन चल रहा है उसको खत्म करने के लिए लॉज भी बनेंगे, ठीक है। तो women's political representation can be a way, ठीक है, क्यों? क्योंकि अभी आप जैसे देखेंगे तो अभी पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन जो है विमेन का मीनिंग समझा दिया मैंने आपको। चैलेंजेस ये है कि अभी विमेन का कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है नेशनल लेवल और स्टेट लेवल पे, अभी तक नहीं था, ठीक है, बुक में अभी तक नहीं था, क्यों? क्योंकि लास्ट टाइम प्रयास किया गया था 2010 में और अभी रिसेंटली 3 दिन पहले प्रयास करके विमेन रिजर्वेशन बिल को पास कर दिया गया है। और अब उसका एडवांटेज ये होगा क्या कि उससे विमेन अपने सेक्शन के बारे में सोच सकेंगे। अब एग्जाम में क्या लिखेंगे सर हम, तो एग्जाम में जैसे मैंने आपको समझाया वैसे ही लिखना होगा क्या कि विमेन का political representation is one way and recently the step taken by the government, ठीक है, government can improve the situation where ठीक है, हाँ, all good all good all good all good, आ गया आ गया, सब्र नहीं है बिल्कुल भी, है ना। चलो अभी फाइन। तो मैंने यही बताया कि विमेन रिप्रेजेंटेशन बिल जो है तो कहीं ना कहीं क्या कर देगा, स्थिति सुधारने में हमारी मदद करेगा। तो यहां पे हमारा पार्ट कंप्लीट हो गया था। अब ये सवाल, there is only one official religion for Indian states for maintaining its secular status. ठीक है, communalism is one of the major challenge. अब लैग चले गया, चले गया, फिर आ गया। इस सवाल का जवाब देखो और पोल दे दो, पोल दे दो, बच्चे खेलते रहेंगे थोड़ा देर, जब तक इतने में सही हो जाएगा लैग। मैप वर्क परसों करेंगे बाबू, परसों। अब देखो मुझे पता है कि किसी का कल ही पेपर होगा और ऐसे कंट्री में एक नहीं एक हजार बच्चे होंगे जो बोल रहे होंगे सर आज करवा दे तो बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन अब वो मैं बता रहा हूं ना कि ये बैटल्स है छोटी छोटी, इसमें उतना दिल पे मत लो क्योंकि हमने अभी टाइम टेबल बनाया सेट किया तो हम उस हिसाब से चलेंगे। ठीक है, फाइनल एग्जाम में सब एक साथ दसवीं का पेपर दोगे, सबको एक साथ करवा देंगे और टाइम से बहुत पहले करवा देंगे सारी चीजें। ठीक है, चलो तो यहां पे अब कहानी क्या बन रही है, सवाल का जवाब देखो। तो असर्शन इज फॉल्स और रीजन इज ट्रू, तो D is the right answer. Poll दे दिया था, हाँ, D is the right answer. क्यों? क्योंकि there is only one official religion, नहीं, there is no official religion for the Indian states to maintain its secular status. Coming on to the second part of the chapter, chapter के सेकंड टायर पे आ गए हम। ठीक है, chapter एक ऑटो की तरह चल रहा है, gender वाला एस्पेक्ट पूरा पढ़ लिया, क्या क्या देखा हमने उसमें, देखा कि जो पब्लिक प्राइवेट डिवीजन वाली चीज थी, सेक्स और gender का एस्पेक्ट, फेमिनिज्म वाला पूरा पार्ट, विमेन कहां डिस्क्रिमिनेशन फेस कर रही है और कैसे डिस्क्रिमिनेशन को खत्म किया जा सकता है, वो तीनों चीजें हमने देख ली। ठीक है, वो तीनों चीजें हमने देख ली। What is the mean of stereotypes and secular state. ठीक है, स्टीरियोटाइप्स मतलब क्या होता है? ठीक है, स्टीरियोटाइप्स का मतलब ये होता है कि जब आप क्या बना लेते हैं किसी प्रकार का एक माइंडसेट, जैसे एक एग्जांपल बनाता हूं, स्टीरियोटाइप्स मतलब प्री कंसीव्ड नोशंस। फाइन, आपने ये स्टीरियोटाइप बना लिया कि गांव के लोग जो है वो पढ़ते नहीं है, गांव के लोगों को कुछ नहीं आता, वो टेक्निकली एडवांस नहीं आते, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और ठीक है, तो आ, अब क्या हो रहा है कि अब जैसे अगर आप देखेंगे, अगर आप ऐसी सोच बना लोगे कि हर गांव के व्यक्ति को देख के आपको ऐसा लगेगा कि पढ़े लिखे नहीं होते, प्रोग्रेसिव नहीं होते, सोच ठीक नहीं होती है, तो वो आप स्टीरियोटाइप बना लोगे। मैं खुद गांव से हूं and I am proud of that. ठीक है, तो अब हुआ क्या कि अगर आप नोशन ऐसा बना लेते हो कि नहीं नहीं गांव के लोग तो ऐसे ही रहते, तो वो क्या हो गया, वो आपने एक स्टीरियोटाइप बना लिया, तो वो स्टीरियोटाइप्स कहलाते हैं। ठीक है, वो हाँ देसी बालक <laughs> तो वो क्या हो गया, वो स्टीरियोटाइप्स हो गए। सेकुलर स्टेट अभी पढ़ रहे हो और अपन, ठीक है, स्टीरियोटाइप मतलब प्री कंसीव्ड नोशंस क्रिएट करना on the basis of few examples और फ्यू इंस्टांसेस। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। Religion and communalism and politics, religion and communalism and politics. अब आ जाओ religion, communalism and politics, expression और of religion in politics. Religion का पॉलिटिक्स में एक्सप्रेशन सही है गलत है वो चीज समझेंगे। उसके पहले समझ लो कि रिलीजन पॉलिटिक्स में एक्सप्रेस कैसे किया जाता है, कंसर्न क्या है। अब हम gender को पढ़ा तो gender को हमने क्या देखा कि gender को जब पॉलिटिक्स में हाईलाइट किया गया तो उसके पॉजिटिव आउटकम है। क्यों? क्योंकि gender डिवीजन को जब पॉलिटिक्स में हाईलाइट किया तो उससे ये समझ में आया कि हाँ, एक gender जो है विमेन का वो डिस्क्रिमिनेशन फेस कर रहा है और एक gender जो है विमेन का उसने डिस्क्रिमिनेशन फेस किया, और उस डिस्क्रिमिनेशन के चलते आपको क्या देखने को मिला, उस डिस्क्रिमिनेशन के चलते आपको देखने को मिला कि जब पॉलिटिक्स में इस इशू को उठाया गया तो उससे विमेन का अपलिफ्टमेंट हुआ। जैसे अब gender इशू उठाया गया तभी तो विमेन रिजर्वेशन बिल पास हुआ, और उसी के चलते तो आपको क्या देखने को मिला कि विमेन का अपलिफ्टमेंट होगा। ठीक है, अब वही चीज आती पॉलिटिक्स के कंटेक्स्ट में, और वही चीज आती रिलीजन के कंटेक्स्ट में कि रिलीजन को जब पॉलिटिक्स में उठाया गया तो वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो अगर हम जैसे देखें तो रिलीजन का हमें एक नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिला। क्या कि रिलीजन के नाम पे पॉलिटिक्स में क्या किया जाता है, वोट बैंक की पॉलिटिक्स खेली जाती है। रिलीजन के नाम पे आपको क्या देखने को मिलता है, रिलीजन के नाम पे आपको देखने को मिलता है कि चीजें गड़बड़ की जाती है। कैसे गड़बड़ की जाती है कि एक धर्म के लोगों को दूसरे धर्म के लोगों के साथ लड़ा दिया जाता है। ठीक है, ये रिलीजन के नाम पे हो रहा है। तो expression on of religion in politics, तो अगर जैसे देखें तो महात्मा गांधी का क्या मानना था कि religion can never be separated from politics. तो इसका मतलब ये नहीं था उनका कि हिंदू मुस्लिम करवा दो या फिर रिलीजन के नाम पे वोट बैंक बना लो, ये वो सारी चीजें। गांधी जी का, जब गांधी जी ने ये स्टेटमेंट दिया religion can never be separated from politics, तो उसके थ्रू गांधी जी ये चाहते थे कि जो वैल्यू है रिलीजियस वैल्यूज, जैसे रिलीजियस वैल्यूज ये कहती है, क्या कहती है रिलीजियस वैल्यूज कि आ, हर धर्म में मानवता की बात की गई है, ह्यूमैनिटी, ठीक है, हर धर्म में मानवता की बात की गई, तो मानवता को पॉलिटिक्स में भी डाला जाए। तो इस तरह से वो चाहते थे कि religious value should included in politics. Her religion आपको ऑनेस्ट होना सिखाता है, तो वो ऑनेस्टी पॉलिटिक्स में आना चाहिए। तो ये महात्मा गांधी का ऑब्जेक्टिव था, लेकिन पॉलिटिशियंस ने बहुत ज्यादा सीरियसली ले लिया उस चीज को। उन्होंने बोल दिया नहीं, महात्मा गांधी का कहना था religion can never be separated from politics, तो हम पॉलिटिक्स रिलीजन के नाम पे ही करेंगे। ठीक है, ये हो गया। फिर दूसरा क्या है, कम्युनल राइट्स। अब ये कहते हैं कि इंस्टांसेस आर देयर कि जहां पे पॉलिटिक्स में रिलीजन का यूज करके जब सिचुएशन बिगड़ती है तो दंगे होते हैं, कम्युनल राइट्स होते हैं, और वहां पे फिर क्या होता है, डिफरेंट ग्रुप्स जो हैं वो सफर करते हैं, माइनॉरिटीज सफर करती है। ठीक है, तो चाहे किसी भी धर्म का व्यक्ति हो, हर व्यक्ति को क्या होता है, नुकसान सहना पड़ता है। तो रिलीजन और पॉलिटिक्स को बहुत दूर रखा जाना चाहिए। फाइन। इनफैक्ट आप जैसे देखते हैं तो विमेन्स ग्रुप जो है तो they often cite that discrimination with the women are taking place under the name of family laws. Family laws का अगर जैसे बात की जाए तो फैमिली लॉज में क्या हो रहा है, जैसे ट्रिपल तलाक का कॉन्सेप्ट है। ट्रिपल तलाक का कॉन्सेप्ट क्या कहता है, ट्रिपल तलाक का कॉन्सेप्ट ये कहता है कि जो था मतलब कि तलाक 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 और तलाक हो गया, और ऐसे कैसे तलाक हो गया, तो बोलते हैं कि ये फैमिली लॉ है, ठीक है, शरीयत लॉ के हिसाब से ऐसे ही तलाक होता है। तो अब हो क्या रहा है कि उस, अब शरीयत लॉ एक रिलीजन से जुड़ा हुआ लॉ है, लेकिन उस रिलीजन के नाम पे, उस रिलीजन के नाम पे आपको क्या देखने को मिल रहा है कि विमेन ने डिस्क्रिमिनेशन फेस किया। रिलीजन के नाम पे जैसे अगर आप देखेंगे तो क्या हो रहा है, विमेन बहुत जगह डिस्क्रिमिनेशन फेस करती है कि आ, पहले क्या होता था कि आ, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली के लॉ के हिसाब से प्रॉपर्टी में फीमेल का कोई अधिकार नहीं होगा, ठीक है। एक हिंदू परिवार में प्रॉपर्टी जो होगी पिता की वो बेटों को बटेगी, बेटी को उसमें कोई हक नहीं दिया जाएगा। तो बेटी भी लाइक मैं क्या करूं फिर, जॉब छोड़ दूं, ठीक है। तो डिस्क्रिमिनेशन वुमेन फेस करती धर्म के नाम पे। तो these instances show कि the relation between politics and religion is mix, ठीक है, कि उसके पॉजिटिव भी देखने को मिल रहे हैं, नेगेटिव भी देखने को मिल रहे हैं। तब अब आपको समझना होगा, ठीक है, तब आपको देखना होगा कि these instances of relationship between the religion and politics, ठीक है, इन्हें अगर एनालाइज करोगे तो आपके मन में एक सवाल आएगा कि is it good और बैड। तो अब आपको इसका एक बहुत अच्छा आंसर समझना होगा, क्या कि एट टाइम्स गवर्नमेंट को इंटरवीन करना पड़ता है, मतलब पॉलिटिक्स को रिलीजन के साथ में इंटरवीन करना पड़ता है। जैसे वो ये कि ट्रिपल तलाक इशू जो था तो उसको बैन करने के लिए पॉलिटिक्स में रिलीजियस इश्यूज या फिर गवर्नमेंट को रिलीजियस इश्यूज में इंटरवीन करना पड़ा, ठीक है। तो वो एट टाइम्स सही भी है, जरूरी भी है, लेकिन आपको ये देखना होगा कि वो तब तक ठीक है, तब तक जरूरी है जब तक क्या होगा, these political acts where religion is being interfered और religion is touched upon are not wrong as long as they treat every religion equally. तब तक तो ठीक है जब तक धर्म में सारे धर्म को एक समान रूप से देख के ट्रीट किया जा रहा हो, तब तक कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर मान लो एक रिलीजन को ही गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है, दूसरे रिलीजन को नहीं कर रही है, एक रिलीजन को गवर्नमेंट ने ठान लिया कि इस रिलीजन को क्या करना है, परेशान कर देना, दूसरे रिलीजन को ये ठान लिया कि इसको इसको ही इसको फेवर करना है, तो उससे क्या होगा ना, उससे चीजें अगली टर्न आउट हो सकती है और उस स्थिति को कम्युनलिज्म कहेंगे हम। कम्युनलिज्म पढ़ा रहा हूं अभी क्या है, बाकी अभी आपको यह समझना है कि रिलीजन और पॉलिटिक्स के बीच में अगर रिलेशंस की बात की जाए तो गुड है या बैड है, तो ये लाइन अपने आप में सार है क्या कि these political acts are not wrong as long as they treat every religion equally. और जब हर धर्म को समान रूप से नहीं देखा जाता है then it may turn into communalism. अब आ जाओ कम्युनलिज्म पे, यहां तक समझ में आ गया तो give me a thumbs up. क्यों? क्योंकि कम्युनलिज्म में अब आपको एक बार में बहुत अच्छे से समझाने वाला हूं, ये मान के बैठ जाओ। Give me a thumbs up अगर यहां तक समझ में आया तो बताओ। ठीक है, ओके, क्या समझ नहीं आया वो ये बताओ, नहीं समझ आया जो लिख रहे हैं। Is communalism only based on religion और what? Yes it is based on religion. क्या है अभी समझा रहा हूं। लिटरेसी रेट से बर का है सर, मतलब हिंदी में बोलो बाबू, क्या कहना चाह रहे हो? We should sir, should we make notes while watching lecture? No, not at all. ठीक है, stunts are to be performed under the supervision of experts. Notes का क्या करोगे, मैं देता तो हूं Telegram चैनल पे, अभी पढ़ लो ना। मनी एंड क्रेडिट भी करा देना प्लीज, करवाएंगे, बिल्कुल करवाएंगे, चिंता ना करो। कब है एग्जाम तुम्हारा? ठीक है, अब आ जाओ कम्युनलिज्म। कम्युनलिज्म gender पर भी होता क्या? नहीं। कम्युनलिज्म, कम्युनलिज्म शब्द ही किसके लिए? जब धर्म के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन हो रहा हो। अब वो समझा रहा हूं, हाँ चलो समझ आ गया। Feminist is the person one who believes in the equal rights of men and female, uh, men and women, ठीक है, men and women के इक्वल राइट्स में जो विश्वास करता है वो व्यक्ति कम्युनिस्ट कहला, uh, फेमिनिस्ट कहलाएगा। ठीक है, आ जाओ कम्युनलिज्म। तो देखो कम्युनलिज्म एक आइडियोलॉजी है, आइज्म लगा आइडियोलॉजी। कैसी आइडियोलॉजी है? सिंपल एक ऐसी आइडियोलॉजी है जहां पे मैंने आपको क्या बताया कि पॉलिटिक्स और रिलीजन का इंटरफेरेंस जो है, तो it is good as long as all the religions are treated equally. लेकिन अगर सरकार एक धर्म को बहुत अच्छे से ट्रीट कर रही है, एक धर्म को बहुत अच्छे से ट्रीट नहीं कर रही है, तो वो क्या कहलाएगा? वो कम्युनलिज्म कहलाएगा। ये मैंने आपको सीधा समझाया, अब उसको और डिटेल में समझाऊं अगर आपको, तो कम्युनलिज्म एक आइडियोलॉजी है जहां पे क्या हो रहा है, एक बिलीफ है, एक आइडियोलॉजी है जहां पे people belonging to the same religion should form a nation, ठीक है, ये माना जाता है, ठीक है, कि एक धर्म के लोग हैं तो वो एक राष्ट्र बनाएंगे, ठीक है। And in this process the power of state is used to establish domination of one religious group over the other, ठीक है। इस प्रोसेस में क्या होगा, इस प्रोसेस में जैसे अगर आप देखोगे तो इस प्रोसेस में यह माना जा रहा है कि कम्युनलिज्म एक ऐसी फिलोसॉफी है जहां पे people belonging to one religion should form a country. ये मान रहा है कि एक धर्म के लोग हैं तो एक देश बना दो उनका, लेकिन ये लोग ही नहीं मान रहे हैं, सिर्फ सरकार भी इस चीज में क्या कर रही है, एक धर्म के लोगों की मदद कर रही है कि हाँ एक धर्म के लोगों का एक देश होगा, और सरकार भी उस चीज को जब सपोर्ट कर रही है, जब सरकार भी उस चीज को सपोर्ट कर रही है, ठीक है, तब इस तरह की माइंडसेट को, इस तरह के आइडियोलॉजी को, इस तरह के ट्रेंड को कम्युनल ट्रेंड या फिर कम्युनलिज्म कहेंगे, ठीक है। समझ में आया? Telegram पे कैसे मिलेगा? मैं आऊंगा Telegram पे, एक ऐसा Telegram का कैप पहन के बोलूंगा सर आपका ऑर्डर आया है। और Telegram एक ग्रुप है, लिंक, ए, लिंक लगाओ कहीं पे, हाँ ये लगिए Telegram, ये Telegram चैनल ज्वाइन करोगे, इस पे पीडीएफ दूंगा क्लास के बाद में, ठीक है। तो ये समझ में आया क्या है कम्युनलिज्म? एक बिलीफ है जहां पे ये माना जाता है कि people belonging to the same religion should form a nation and in this process the power of state is used to establish domination. Give me a thumbs up.
अगर कम्युनलिज्म की डेफिनेशन समझ में आई क्या होता है और कम्युनलिज्म एक कम्युनल स्टेट कैसे बनता है वो पूरी चीज समझाता हूं। देखो इसको एनालाइज करेंगे हम, ठीक है। तो इसमें रिलीजन को as a basis of society माना जाता है कि एक धर्म के लोग, एक धर्म के लोग सारे एक साथ रहेंगे। ये रिलीजन को आप as a basis of society मान रहे हैं, ठीक है। Beliefs of one religion are presented as superior to those of other religions, ठीक है। एक धर्म के लोगों को एक ग्रुप बना दिया, एक कम्युनिटी बना दिया, और यह माना जाता है कि जो मेजोरिटी रिलीजन है वो मेजोरिटी रिलीजन के जो लोग हैं ना, उनका मानना या सोचना सही है। माइनॉरिटी रिलीजन के लोग जो है उनको कुचल दिया जाए, माइनॉरिटी रिलीजन के लोग जो है तो उनके बारे में कुछ नहीं सोचा जाए, ठीक है, उनके बारे में कुछ नहीं सोचा जाए। तो ये क्या हो गया, ये, अ, belief of one religion are presented as superior to those of other religion, ठीक है। एक रिलीजन के लोगों को के बिलीफ को सुपीरियर बताया जाता है। The followers of a particular religion must belong to one community, their fundamental interest are the same. और क्या माना जाता है कि follower of a particular religion जो है तो वो सारे लोग एक तरह से सोचते हैं, तो एक देश बनाएंगे वो, दूसरे तरह के, दूसरे धर्म के लोग जो दूसरी तरह से सोचते हैं उनको उनके साथ जोड़ने की जरूरत नहीं है। समझ में आया? अब ये क्या हो रहा है, ये देखो, ये प्री कंसीव्ड नोशन, ये स्टीरियोटाइप बनाने जैसा है कि the follower of particular religion must belong to one community, their fundamental interest are same. हो सकता है कि दो लोग जो एक ही धर्म को बिलोंग करते हो लेकिन दोनों अलग-अलग सोच रहे हो। ये तो आप सोच रहे हो ना कि दोनों एक जैसा सोचेंगे, लेकिन दोनों अलग-अलग सोच सकते हैं, समझ रहे हैं, दोनों अलग-अलग सोच सकते हैं। तो अब इस पूरी प्रोसेस में क्या हो रहा है, कम्युनलिज्म का ब्रेकडाउन कर दिया मैंने। हाँ, इस पूरी प्रोसेस में स्टेट पावर, मतलब सरकार जो है, state power is used to establish the domination of one religious group over the other, ठीक है। स्टेट पावर, सरकार की पावर का, शक्तियों का इस्तेमाल किया जा रहा है डोमिनेशन स्टैब्लिश करने के लिए, ठीक है, डोमिनेशन स्टैब्लिश करने के लिए। Thinking behind the communal mind, तो this is the thinking behind the communal mind, ठीक है, this is the thinking behind the communal mind that religion is the basis of society, beliefs of my religion are superior to the belief of other religion, ठीक है। And in this process I will think like this, क्या कि सारे धर्म के लोग जो हैं, सारे धर्म, मेरे धर्म के सारे लोग जो हैं तो वो सब एक जैसा सोचेंगे, और सब जब एक जैसा सोचेंगे तो उसके लिए क्या है कि वो सब एक कम्युनिटी का पार्ट होना चाहिए। और यहां पे सरकार का इस्तेमाल किया जा रहा है, यहां पे, ठीक है, यहां पे सरकार का इस्तेमाल किया जा रहा है टू स्टैब्लिश इट्स डोमिनेशन, सरकार का इस्तेमाल किया जा रहा है टू स्टैब्लिश इट्स डोमिनेशन। और जब सरकार का इस्तेमाल अपनी डोमिनेशन को स्टैब्लिश करने के लिए किया जा रहा है तो ये एक कम्युनल माइंड की थिंकिंग होती है। एक बच्चा लिख रहा है कल एग्जाम है, कुछ याद नहीं आ रहा है, याद नहीं हो रहा है, क्या करूं? तो बाबू एक चीज बता रहा हूं मैं, देखो आपको, आपको याद नहीं करना है, कितना याद करोगे, चिट्टी रोबोट नहीं हो। पॉइंट ये है कि आप बस समझ के जाओ चीजों को, अपने शब्द में लिखने की कोशिश करो। कल नहीं जा रहा अच्छा एग्जाम, कोई बात नहीं है। क्यों? क्योंकि मैं बोल रहा हूं कि एक एक दिन की जंग है, मतलब इससे पूरा युद्ध तय नहीं होगा। These are the battles we have to fought for the war, ठीक है। तो ये सीख के आना कि क्या गलती करी, क्या तुमने पहले से नहीं पढ़ा था, क्या तुम्हें लिखते नहीं बना, और हमारे पास समय उस पर काम करेंगे, पैनिक मत होना, आराम से हो जाएगा सब कुछ, ठीक है, चल रहा हो। तो ये कम्युनल माइंड की थिंकिंग होती है। अब जरा मुझे एक मिनट के लिए बताओ यार कि यहां तक तुम्हें कम्युनलिज्म समझ में आया तो हम आगे बढ़ेंगे। एक कम्युनल माइंड किस तरह से सोचता है वो समझ में आया?
एथिक्स मतलब होता है नैतिकता, ठीक है। When you are ethical you know what is right, what is wrong, even if no one is telling you what is right or wrong, or even if no one is watching you doing right or wrong. जब आप अपने अंदर से समझते हो ना कि क्या सही है, नैतिकता, एथिक्स को अगर समझे तो सीधे। कम्युनलिज्म समझ में आ गया? रिकॉल करवा दो एक बार और, चलो एक बार और रिकॉल करवा रहा हूं। कम्युनलिज्म सिंपल सा बिलीफ है जो क्या कह रहा है कि एक धर्म को बिलोंग करने वाले लोग जो होते हैं वो सब एक कम्युनिटी का पार्ट होते हैं और उस बिलीफ को स्टेट पावर, गवर्नमेंट का इस्तेमाल किया जाता है टू एस्टैब्लिश that belief, वो कम्युनलिज्म होता है, ठीक है। अब ये कम्युनल माइंड, एक व्यक्ति जो इस विचारधारा में विश्वास रखेगा वो कम्युनल माइंड कहलाएगा। कम्युनल माइंड की सोचने समझने की तरीका, सोचने समझने का नजरिया ये होता है, ठीक है। लेकिन ये जो बिलीफ है ये अपने आप में डिफेक्ट से भरा हुआ है। This belief is fundamentally flawed in itself. क्यों? क्योंकि मैं अब आपको इसका आर्ग्यूमेंट दे रहा हूं कि there may be two peoples who belong to the same religion but they may think different, ठीक है। एक रिलीजन है, रिलीजन ए मान लेते हैं, उस रिलीजन ए का एक व्यक्ति जो है वो अलग तरह से सोच सकता है और रिलीजन ए का ही बी व्यक्ति जो है, मतलब रिलीजन ए का ही सेकंड व्यक्ति जो है वो दूसरे तरीके से सोच सकता है। तो एक कम्युनल माइंड जो ये बोलता है ना कि followers of a particular religion must belong to one community, तो वो अपने आप में ही फंडामेंटली फ्लॉड है, ठीक है। तो कम्युनलिज्म का आइडिया अपने आप में ही फंडामेंटल फ्लॉड है, लेकिन it is very dangerous for the unity of the country. Country united कैसे रह पाएगा कम्युनलिज्म के बिलीफ के चलते, ठीक है। तो इसके लिए क्या है कि communalism can take various forms in politics. Communalism जो है, तो कम्युनलिज्म एक क्या है, एक दानव की तरह है जो, जो क्या होता है, जो आपको देखने को मिलेगा कि अलग-अलग तरह के फॉर्म ले सकता है पॉलिटिक्स में कम्युनलिज्म। कैसे अलग-अलग तरह के फॉर्म ले सकता है वो भी मैं आपको बता रहा हूं। तो सबसे पहले कम्युनलिज्म के नाम पे रिलीजियस प्रीजुडिसेस बनती है, ठीक है। जब आदमी ये सोचने लगता है कि नहीं एक ही धर्म और मेरे ही धर्म के लोग सबसे अच्छे, तो उसके चलते क्या होता है, वो दूसरे धर्म के लोगों को क्या करने लगता है, प्रीजुडिसेस बनाने लगता है, वही प्रीजज करने लगता है, स्टीरियोटाइप्स बनाने लगता है, प्री कंसीव्ड नोशन की वो धर्म के लोग तो गंदे हैं, नहाते ही नहीं है, ठीक है। तो एक दो को नहीं नहाते देखा होगा तो बाकी सबको भी बोल देगा कि नहाते ही नहीं है, ठीक है। तो हो क्या रहा है कि religious prejudices, stereotypes of religious communities, beliefs in the superiority of one religious over the other, ठीक है, मेरा धर्म अच्छा दूसरे का धर्म खराब, इस तरह से क्या होता है, रिलीजियस सुपीरियरिटी बनाना शुरू कर देता है और इंफीरियरिटी डेवलप करवाना शुरू कर देता है कम्युनल माइंड। जो एक कम्युनल माइंड होता है, एक जो कम्युनलिज्म की इन्फ्लुएंस में आया हुआ व्यक्ति रहता है, वो इस तरह से सोचता है। दूसरा point, a communal mind with the with the quest with the quest of political dominance to majoritarian dominance, ठीक है। अब आपको क्या देखने को मिल रहा है कि एक कम्युनल माइंड जो रहता है ना, एक कम्युनल व्यक्ति जो रहता है, जो कम्युनल तरीके से सोचता है, वो क्या करता है ना, अगर वो माइनॉरिटी का लीडर है तो वो ये सोचेगा कि मेरे धर्म के जितने फॉलोवर हैं उन सबको मैं भड़काऊं और देश से अलग होने की बात करने लगूं। और अगर वो मेजोरिटी रिलीजन का लीडर है तो वो क्या बोलेगा कि मेरे धर्म के लोग मेजोरिटी में इन सबको मैं भड़काऊं, इन सबके माइंड पे मैं कब्जा करूं और इन्हें बोलूं कि माइनॉरिटीज के ऊपर कब्जा कर लूं, ठीक है। तो कम्युनल माइंड ऑफन सीक्स या फिर within a communal mind there is a quest for political domination. वो चाहता है कि कम्युनलिज्म के थ्रू मैं पॉलिटिकली डोमिनेट कर जाऊं, तो ये दूसरा फॉर्म आपको देखने को मिलता है। तीसरा, कम्युनलिज्म में यूज ऑफ सैक्रेड सिंबल्स देखने को मिलता है। Religious leaders act, religious, sorry, use of sacred symbols, religious leaders etcetera to mobilise people support. देखो हर व्यक्ति धर्म से जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है। अब कम्युनलिज्म पॉलिटिक्स में ऐसे इस्तेमाल की जाती है कि पॉलिटिक्स में सेक्रेड सिंबल्स का इस्तेमाल किया जा रहा है। रैलियों में आपको देखने को मिलेगा क्या, स्पेसिफिक कलर्स के झंडे लहराए जाएंगे, स्पेसिफिक कलर्स के झंडे लहराए जाएंगे, तो ये क्लियर कट हो जाता है कि ये इस धर्म को सपोर्ट करने वाली पार्टी है, ये इस धर्म को सपोर्ट करने वाली पार्टी है। रिलीजियस लीडर्स, आप देखेंगे कि अधिकतर क्या होता है, रिलीजियस लीडर्स धर्म के जो गुरु हैं, ठीक है, धर्म से जुड़े हुए जो व्यक्ति हैं, वो किसी भी धर्म का हो सकता है, ठीक है। रिलीजियस लीडर्स को के मंच पे पॉलिटिकल लीडर्स चढ़ जाते हैं, उनके माइक में बोलते हैं कि जय हो, ठीक है। तो ये क्या हो रहा है, ये जैसे अगर आप समझोगे तो ये क्या है कि कम्युनल माइंड जो है तो रिलीजियस लीडर्स का इस्तेमाल कर रहा है, सेक्रेड सिंबल्स का इस्तेमाल कर रहा है for mobilising support, political support के लिए। और अगलीएस्ट फॉर्म कम्युनलिज्म का जो हो सकता है वो क्या हो सकता है कि sometime communalism takes its most ugly form of communal violence, riots and massacres. और सब मोस्ट अगलीएस्ट फॉर्म जो कम्युनलिज्म का आपको देखने को मिल जाएगा वो ये होगा कि कम्युनलिज्म दंगे में कन्वर्ट हो जाता है, खून खराबा होता है, ठीक है, मार काट मच जाती है। तो this is the most ugliest form. तो communalism can take various form in politics. What are the different forms which communalism can takes in politics? तो these are the four forms. Recall करें एक बार, क्या हो रहा है कि फोर फॉर्म्स देखें अगर, तो सबसे पहला तो क्या है कि बेसिक लेवल पे रिलीजियस प्रीजुडिसेस, स्टीरियोटाइप्स बनाना, ठीक है, ये बिलीव डेवलप करना कि there is one religion superior and the other religion is inferior. दूसरा आपको क्या देखने को मिलता है कि एक कम्युनल माइंड जो रहता है तो they often seek political domination, there is a quest for political domination. तीसरा आपको देखने को मिलता है कि सेक्रेड सिंबल्स का और रिलीजियस लीडर्स का इस्तेमाल। और चौथा कि मोस्ट कह सकते हैं the worst form of communalism ये है कि वो कम्युनल राइट्स में कन्वर्ट हो सकता है, दंगों में कन्वर्ट हो सकता है। समझ गए? तो this is the case, this is the case, ठीक है, समझ गए? Give me a thumbs up अगर यहां तक चीजें समझ में आई है तो। अब पॉइंट ये है कि समस्या है कम्युनलिज्म, तो सर समाधान क्या है? Communalism is a problem, is an issue, इसका सोल्यूशन क्या है? तो सोल्यूशन है सेक्युलर स्टेट। आ जाओ आप सेक्युलर स्टेट समझाता हूं, ठीक है। तो कम्युनलिज्म में क्या हो रहा है कि एक धर्म को प्रमोट किया जा रहा है, तो उसका सोल्यूशन ये है। एथनिक क्या होता है? एथनिक मतलब जब आप एक शेयर्ड कल्चर के बेसिस पे एक आइडेंटिटी को देखना शुरू करते हैं, ठीक है। अब जैसे अगर आप देखेंगे तो इसका सोल्यूशन क्या है? सेक्युलर स्टेट। जब एक सेकंड, हाँ, जस्ट गिव मी मिनट, कम्युनलिज्म में आपको देखने को मिल रहा है कि एक धर्म को क्या किया जा रहा है, प्रमोट किया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे उसका सोल्यूशन है कि सारे धर्म को सर्वधर्म समभाव की भावना से देखा जाए, सारे धर्म को इक्वली ट्रीट किया जाए, all religion should be treated equally. तो वो कैसे हो पाएगा? वो हो पाएगा सेक्युलरिज्म के थ्रू। सेक्युलर स्टेट का मतलब क्या है, मीनिंग समझना। हाँ, सेक्युलर स्टेट का मीनिंग ये है, सेक्युलर स्टेट का मीनिंग ये है कि when no religion is given, ठीक है, नो सिंगल रिलीजन, ठीक है, no single religion is given priority, ठीक है, और all religions are treated equally, all religions are equal. सारे धर्म को जब समान रूप से देखा जाए, किसी एक धर्म को जब कोई स्पेशल ट्रीटमेंट ना दिया जाए, वो सेक्युलरिज्म होता है, सिंपल, ठीक है। When the government treats all the religions equally and no specific religion is given extra advantages और privileges, then that is known as secularism या फिर secular state. How did secularism is practised in India, ये सवाल है, और सवाल एग्जाम में ऐसे ही आता है, what do you understand by secularism, how is secularism practised in India, समझ गए। No official religion, patriarchal society मतलब जहाँ पे मेल डोमिनेशन रहता है, ठीक है। तो अब जैसे अगर हम देखें यहाँ पे, यहाँ क्या हो रहा है, no single religion is given importance, all the religions are treated equally. अब इंडिया में कैसे सेक्युलरिज्म को प्रैक्टिस किया जाता है, तो इंडिया में, ठीक है, मैसेकर मींस मारकाट हो जाना, नरसंहार हो जाना। पेट्रियार्कल सोसाइटी चार बार तो बता दिया दीपक, तुम लिख रहे हो कब से पूछ रहा हूं, ठीक है। पॉइंट ये होता है, देखो लाइव सेशन में सबसे बड़ी दिक्कत मैं बताता हूं आपको क्या रहती है। हर बच्चा बीच में ज्वाइन करता है, अपना अपना उठ उठ के आ रहा है जब मन होता है जब। अब उसमें यह होता है कि कोई बीच में ज्वाइन कर रहा है तो आगे की चीज उसको पता नहीं है, आगे पार्ट है पीछे सपाट है। तो लाइव सेशन में मैं इसीलिए पांच मिनट लेट चालू करता हूं कि हाँ चलो दो चार पांच मिनट मान लिया इधर उधर हो गए होंगे, मोबाइल चालू नहीं हो रहा या फिर पहले इंस्टाग्राम पे चले गए होंगे तो पांच मिनट ध्यान आएगा, अच्छा रील नहीं देखना पड़ना है। तो शुरू से ज्वाइन किया करो और आखिरी तक रहा करो, तो तुम्हें सारी चीजें पता रहेगी। बीच में एकदम से कूद पड़ते हो, सर ये समझ नहीं आ रहा, ये नहीं बता रहा, कब से पूछ रहा हूं, तो मैं हर चीज बताता रहा हूं, तुम मिस कर जा रहे हो, ठीक है। अब चुपचाप मुंह पे उंगली रख के पहले समझो सब प्यार से, आ जाओ। तो इंडिया में सेकुलरिज्म कैसे प्रैक्टिस किया जाता है, अगर देखें इंडिया में कैसे सेकुलरिज्म प्रैक्टिस किया जाता है, तो इंडिया में कोई भी एक ऑफिशियल रिलीजन नहीं है, ठीक है। पाकिस्तान की तरह, जैसे पाकिस्तान का इस्लाम ऑफिशियल रिलीजन है, ब्रिटेन का ऑफिशियल रिलीजन क्रिश्चियनिटी है, लेकिन इंडिया में there is no official religion. India में there is no official religion, all the religions are treated equally. तो this is how federalism, secularism is practised in India, ठीक है।
This makes India a secular state. The constitution provides to all individuals and communities freedom to profess, practice and propagate any religion or not to follow any. ठीक है, किसी एक धर्म को हम प्रमोट नहीं कर रहे हैं और सारे जितने भी हमारे नागरिक हैं कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग क्या होगा कि all the people of India are free to follow any religion और not to follow any religion, profess, practice, propagate any religion. आप किसी भी धर्म को फॉलो करो, किसी भी धर्म के मैसेज को लोगों को बताओ, ठीक है, there is no restriction over you, you are free, you are free not to follow any religion also. नास्तिक बन के घूमते रहो, उस चीज की भी आजादी है। The constitution prohibits discrimination on the ground of religion. ठीक है, अब देखो हमने धर्म से इक्विडिस्टेंस ले लिया, गवर्नमेंट ने मतलब क्या बोल दिया कि all the religions are treated equally, we are not imposing any religion on you, there is no official religion, you are free to follow any religion. But at the same time धर्म के नाम पे कुछ भी मारकाट नहीं चला सकते हो। ठीक है, अगर धर्म के नाम पे आप डिस्क्रिमिनेशन करोगे तो सरकार इंटरवीन कर जाएगी। जैसे, जैसे ट्रिपल तलाक को सरकार ने बैन किया, क्यों? क्योंकि धर्म के नाम पे वुमेन के साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था, समझ रहे हो? तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे आप जिस देखोगे तो constitution prohibits discrimination on the ground of religion. If, if there is any discrimination taking place in the name of religion, government may intervene, सरकार इंटरवीन कर सकती है। ठीक है, at the same time the constitution allows the state to intervene in the matters of religious order to ensure equality within religious community. समझ गए, वही वाला पॉइंट है। तो कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा कॉन्स्टिट्यूशन किसी प्रकार से, कॉन्स्टिट्यूशन आपस में किसी प्रकार से किसी के, किसी भी धर्म के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगा। अगर कॉन्स्टिट्यूशन ही डिस्क्रिमिनेशन करने लग गया तो, तो फिर हम सेक्युलर स्टेट नहीं रह गए, तो, तो हम क्या बन जाएँगे? चलो बताओ in the chat. If the constitution says कि इस धर्म के लोगों को यह फायदा है भारत में, तो क्या हो जाएगा? फिर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन सेक्युलर नहीं रहेगा, फिर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन क्या बन जाएगा? एक कम्युनल कॉन्स्टिट्यूशन बन जाएगा। वेरी गुड, ठीक है, तो ये हो गया। और इसी के साथ साथ ये होता है कि सरकार इंटरवीन भी कर सकती है इक्वालिटी स्टैब्लिश करने के लिए। ठीक है, तो कम्युनलिज्म जो है, तो communalism is a threat for the unity of the country. Communalism जो है तो, uh, कम्युनलिज्म जो है तो कम्युनलिज्म को टैकल करने के लिए secularism is the way forward. और सेक्युलरिज्म जो है, सेक्युलरिज्म सिर्फ एक आइडिया नहीं है कम्युनलिज्म को टैकल करने के लिए, सेक्युलरिज्म अपने आप में भारत की एक इमेज है। मतलब कि secularism in itself is the identity, is the idea on which the country is based. हमारा कंट्री सेक्युलरिज्म के आइडिया पर बेस्ड है। तो दिस इज द सोल्यूशन। ये क्वेश्चन ध्यान रखना, कम्युनलिज्म क्या है, सेक्युलरिज्म क्या है, ये दोनों पार्ट इस चैप्टर से इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, कम्युनलिज्म और सेक्युलरिज्म। अब इस सवाल का जवाब दो और अब हम आएँगे थर्ड एस्पेक्ट पे। ऑटो के दो टायर हमने पंचर कर दिए हैं, अब तीसरे टायर की तरफ आगे बढ़ते हैं। चैप्टर में तीन ब्रॉड इश्यूज है, gender, ठीक है, रिलीजन और gender, Religion और Caste. तो अब हम क्या Caste पढ़ेंगे।
ठीक है। नॉर्डिक, नॉर्डिक मतलब क्या होता है? नॉर्डिक कंट्रीज यानी कि जो ऊपर नॉर्थ साउथ पोल के पास की कंट्रीज है, सॉरी नॉर्थ पोल के पास की, ठीक है, तो वो नॉर्डिक कंट्रीज कहलाती हैं। प्लीज एक्सप्लेन मी, अगर पाकिस्तान रिलीजन बेस्ड अलग हुआ तो सारे मुस्लिम पाकिस्तान क्यों नहीं गए? अरे बाबू ऐसा है देखो कि पाकिस्तान अपने आप को क्या कर रहा था, पाकिस्तान अपने आप को एक रिलीजियस कंट्री बना रहा था, इस्लामिक कंट्री। इंडिया ने ऐसा कभी नहीं बोला कि यहाँ से सारे मुस्लिम जाएँगे। क्यों? क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्लियर कट स्टैंड था कि we are going to be a secular country and people believed कि इंडिया एक सेकुलर कंट्री रहेगा और है, समझे? Communal, communal politics is based on the idea that religion is the principal basis of social community. मतलब कि कम्युनल, कम्युनलिज्म, कम्युनल पॉलिटिक्स का आइडिया ये कह रहे हैं कि religion is the principal basis of society का मतलब ये कि धर्म के आधार पर ही समाज बनेगा, ठीक है, कि एक धर्म के लोग एक सोसाइटी बनाएँगे, ऐसा। क्या समझ में आया देबू पोस्ट, देबू स्पॉट जो भी नाम है आपका, ये तो बताओ ना क्या समझ में आया? स्कैंडिनेवियन कंट्रीज मतलब जो नॉर्वे, फिन, फिनलैंड, स्वीडन, ये सारी कंट्रीज है ना, इन्हें स्कैंडिनेवियन कंट्रीज कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये जो कंट्रीज ऐसा एक पेनिनसुला यूरोप के मैप में बना हुआ है, तो इस पेनिनसुला पर जो कंट्रीज बसी है उन्हें स्कैंडिनेवियन कंट्रीज कहा जाएगा, ठीक है, स्कैंडिनेवियन पेनिनसुला है ये, ठीक। ऊपर की तरफ पोल आ गया। तो sometime an individual's profession is also determined through the identity of his dash. बताओ इंडिविजुअल का प्रोफेशन। आंसर राइटिंग सेशन लो ना सर, आंसर राइटिंग की प्लेलिस्ट की लिंक डाल दो जरा। आंसर राइटिंग में मैं एक, एक प्रॉपर सीरीज बना चुका हूँ बाबू, ठीक है। तो अब जैसे अगर आप देखोगे sometime an individual's profession is also determined through the identity of his dash, gender, religion, caste. तो Caste के हिसाब से हेरिडेटरी ऑक्यूपेशनल डिवीजन होता है, Caste के हिसाब से उसका ऑक्यूपेशन डिसाइड किया जाता है, ठीक है। Caste C is the right answer, ठीक है, caste is the right answer. Wealth नहीं, वेल्थ नहीं, Caste, Caste के हिसाब से कि आप इस Caste में हो तो आप मटके बनाओगे, आप इस Caste में हो आप बाल काटोगे, आप इस Caste में हो तो आप क्या करोगे, जूते पॉलिश करोगे। तो Caste के हिसाब से एट टाइम्स क्या होता था, इंडिविजुअल के प्रोफेशंस को डिटरमाइन किया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है अगली कहानी? अगली कहानी ये caste and politics, caste and politics. आ जाओ। अब यहाँ पे ये टॉपिक के अंदर तीन टॉपिक है, Caste एंड पॉलिटिक्स। तो Caste और पॉलिटिक्स का जुगलबंदी समझ में आएगी, फिर politics in caste and caste in politics, ये दो अलग अलग टॉपिक है। सब कुछ बहुत आसान है अगर तुम ध्यान से समझोगे। सुन लो सब, एक ड्रिंक्स ब्रेक लो जरा, ठीक है, एक ड्रिंक्स ब्रेक लो सब फटाफट पहले, ठीक है। और ये हुआ पानी का टास्क कंप्लीट, पानी का टास्क कंप्लीट करो, फिर हम स्टार्ट करते हैं Caste एंड पॉलिटिक्स।
ठीक है, चलो रेडी, समझाना शुरू करते हैं यहां से। ठीक है, आदित्य क्या कह रहे हो? Hello sir, love from your ex UC student, happy to see you here. Caste के पॉजिटिव नेगेटिव दोनों समझा रहा हूं। तो अभी तक जो हमने पढ़ा, gender का पॉलिटिक्स में हाईलाइट होना पॉजिटिव था, रिलीजन का पॉलिटिक्स में हाईलाइट होना नेगेटिव था, Caste का पॉलिटिक्स में हाईलाइट होना पॉजिटिव भी है नेगेटिव भी है। पॉजिटिव कैसे है नेगेटिव कैसे है, ये मैं आपको क्या करूंगा, ठीक है, ठीक है, ये मैं आपको, ये मैं आपको लास्ट में बताऊंगा कि पॉजिटिव कैसे है नेगेटिव कैसे है। अब है ना, दो मिनट के लिए सवाल मत पूछना, मैं आपको बहुत अच्छे से टॉपिक समझा रहा हूं, एक बार में क्लियर हो जाएगा, बस प्यार से समझते चलना, ठीक है। एक फ्लो में समझाऊंगा बहुत अच्छे, तुम पूरा कंसंट्रेशन इधर रखना। मैप आप पिटाई लगा दूं क्या, मन तो ऐसा करता कभी कभी चैट में बीच सेशन में ज्वाइन करता हूं, एक बार बोल चुका हूं। मैप क्या करेंगे हम परसों के दिन करेंगे मैप पूरा हाफ ईयरली का, ठीक। गिव मी अ थम्स अप और शुरू हो जाओ अब यहां से। Caste एंड पॉलिटिक्स। तो पॉलिटिक्स में जब Caste को हाईलाइट किया जा रहा है ना, caste division is very unique to India. दूसरी कंट्रीज में Caste का उतना वो नहीं है, इंपॉर्टेंस नहीं है, Caste बेस्ड डिवीजन नहीं है। इंडिया में Caste बेस्ड डिवीजन है। तो इस कारण से आपको क्या देखने को मिलता है कि caste is very unique to India और Caste का पॉलिटिक्स में हाईलाइट होना पॉजिटिव भी है नेगेटिव भी है, ठीक है। पॉजिटिव कैसे नेगेटिव कैसे, दोनों आपको लास्ट तक समझ में आ जाएंगे। इंडिया की बात करें तो इंडिया में caste system is very unique. Caste inequalities India में हमेशा से रही है। यूनिक कैसे है, मैंने बताया दूसरे समाजों में, दूसरे कंट्रीज में Caste इनइक्वालिटीज नहीं है, ठीक है। Based on hereditary occupational division, caste system जो है ना, तो Caste सिस्टम के चलते हमारे यहाँ हेरिडेटरी ऑक्यूपेशनल डिवीजन है। मतलब पहले क्या होता था, जो मैंने आपको बताया कि अगर एक व्यक्ति है जिसके पिताजी क्या करते थे, बाल काटने का काम करते थे, तो एक्सपेक्ट किया जाता था कि इनके घर में जो बच्चा पैदा होगा आगे जाके वो भी बाल काटेगा, ठीक है। एक व्यक्ति है जिनका काम होता था सड़कें साफ करने का, ठीक है, एक Caste का काम होगा कि साफ सफाई करेंगे, टॉयलेट साफ करेंगे, तो उनके घर में जो भी पैदा होगा उसका भी काम वही रहेगा। हेरिडेटरी ऑक्यूपेशनल डिवीजन का सिस्टम चला आ रहा था। अब ये हेरिडेटरी ऑक्यूपेशनल डिवीजन का सिस्टम जो था तो ये हमेशा से वैसा नहीं था। वर्ण सिस्टम जो था वो काम के हिसाब से व्यक्ति का क्या है, वर्ण डिसाइड किया जाता था। बाद में विद टाइम क्या होगा कि चीजें इतनी रिजिड हो गई कि हेरिडेटरी ऑक्यूपेशनल सिस्टम आ गया जहां पे which was sanctioned by the rituals. तो बाद में ऐसा हो गया कि जिस Caste में आदमी है उस Caste के काम डिसाइड कर दिए गए और उस Caste में पैदा होने वाला व्यक्ति वही काम करेगा, ठीक है, वही काम करेगा। और उस हिसाब से क्या होता था कि आदमी का समाज में स्टेटस फिक्स कर दिया जाता था। और इसी के चलते क्या है, डिस्क्रिमिनेशन और अनटचेबिलिटी जैसी चीजें भी निकल के आई। क्यों? क्योंकि अब कुछ काम को छोटा काम माना जाने लगा, जैसे क्या है कि जूते साफ करना हो गया, टॉयलेट साफ करना हो गया, इन कामों को छोटा काम माना जाने लगा और इन Caste ग्रुप्स को आउटकास्ट Caste ग्रुप कंसिडर करने लगे कि ये Caste ग्रुप्स जो हैं तो these are not equal equal caste groups lower caste groups माना जाने लगा। इसके चलते अनटचेबिलिटी जैसी प्रैक्टिसेस भी आपको देखने को मिली, ठीक है। तो ये क्या है, ये हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट दे रहा हूं कि कैसे Caste जो है रिजिड होते चले गई अपने फॉर्म में और उसके कारण डिस्क्रिमिनेशन होने लगा। फाइन, अब हुआ क्या, तो अब आप जैसे आज देखोगे तो आज के समय में Caste सिस्टम उतना स्ट्रांग नहीं है, ठीक है। अब Caste सिस्टम उतना स्ट्रांग नहीं, क्यों? क्योंकि ये जो रिजिडिटी थी Caste सिस्टम में और फिर जो डिस्क्रिमिनेशन होता था, तो डिस्क्रिमिनेशन आज भी हो रहा है, लेकिन Caste स्ट्रक्चर जितना पहले रिजिड था अब उतना रिजिड नहीं है। What is the reason behind it? तो उसके पीछे के तीन रीजन मैं आपको समझा रहा हूं। ये तीन रीजन ब्रॉडली अगर पूछा जाए कि what are the reasons for the disintegration of caste system, तो आप लिख दोगे, या फिर या फिर अगर स्पेसिफिकली पूछा जाए कि कैसे सोशो इकोनॉमिक चेंजेस आने से Caste सिस्टम में रिफॉर्म आया, ठीक है, कैसे सोशल रिफॉर्मर्स ने Caste सिस्टम को रिफॉर्म किया, तो वो जैसे भी पूछा जाए वैसे आप बता सकते हो। रिकॉल करें, Caste सिस्टम की बात करें तो it is unique to India, it is based on hereditary occupational division. मतलब क्या है कि हेरिडेटरी है, जैसे डिसीजेस हेरिडेटरी होती कि अगर पिताजी ये काम कर रहे थे तो बेटा भी वही काम करेगा, पोते भी वही काम करेंगे, परपोते भी वही काम करेंगे, और Caste के हिसाब से ऑक्यूपेशंस को क्या कर दिया जाता था, फिक्स कर दिया जाता था, and these were sanctioned by the rituals. इस सिस्टम को रिजिड बना दिया गया था। लेकिन विद टाइम आपको क्या देखने को मिला है, लेकिन विद टाइम आपको देखने को मिला है कि यहां पे आपको चेंजेस देखने को मिले हैं। क्या चेंजेस देखने को मिले कि Caste बेस्ड सोशल डिवीजन जो था, तो अब वो होते क्या चले गए, अब वो थोड़े से चेंज होते चले गए, डिसइंटीग्रेशन हो गया Caste सिस्टम का। उसके पीछे के कारण, तो पहला कारण है सोशल रिफॉर्मर्स, ठीक है, Caste के नाम पे भेदभाव होते थे, तो Caste के नाम पे जब भेदभाव होते थे तो social reformers have educated and worked to establish equality, जैसे ए वी रामास्वामी नायकर, ठीक है, बी आर अंबेडकर, महात्मा गांधी, ज्योतिबा फूले, तो इन सभी लोगों ने क्या किया, इन सब, इन सभी लोगों ने बहुत बढ़ चढ़ के प्रयास किया ताकि क्या हो कि सोशल रिफॉर्मर्स के इन प्रयासों से Caste सिस्टम जो है वो कमजोर हुआ है, Caste सिस्टम या फिर कह सकते हैं कि Caste की जो रिजिडिटी थी वो कम हुई है, ठीक है। फिर दूसरा, सोशो इकोनॉमिक चेंजेस के कारण भी Caste सिस्टम ब्रेकडाउन हुआ है, ठीक है। सोशो इकोनॉमिक चेंजेस मतलब क्या है कि सामाजिक और आर्थिक रूप से बदलाव आए हैं, जैसे अर्बनाइजेशन, गांव में Caste सिस्टम आज भी आपको देखने को मिल जाएगा, शहर में आप कभी किसी से नहीं पूछते हो कि उसके साथ बैठ के खाना खा रहे हो, आपका क्लासमेट जो उसके टिफिन में से आप रोटी लेके भाग गए, ठीक है, आप उससे ये नहीं पूछते कि तेरी Caste क्या है, क्यों? क्योंकि आप उसमें बिलीव नहीं करते उस चीज में। तो अर्बनाइजेशन के चलते क्या है, Caste सिस्टम ब्रेकडाउन हुआ है, ठीक है। फिर क्या है, लिटरेसी एंड एजुकेशन की बात करें तो जैसे जैसे लोग पढ़े तो उन्हें समझ में आया कि these are some things which are not so important. Caste structure में Caste और ये इश्यूज जो है, लिटरेट होने के बाद में, एडुकेट होने के बाद में आदमी को लगा कि वो उतने मायने नहीं रखते हैं। ऑक्यूपेशनल मोबिलिटी, पहले क्या होता था कि वही बार बार का बेटा है तो बार बार ही बनेगा, कॉबलर का बेटा है तो वो कॉबलर ही बनेगा, जो मटके बनाने वाले कुम्हार का बेटा है तो वो कुम्हार ही बनेगा। लेकिन अब क्या है ऑक्यूपेशनल मोबिलिटी, मतलब वो बार्बर का बेटा अब क्या बन सकता है, कलेक्टर बन सकता है। तो अब आप क्या देख रहे हैं, अब वो, अब उसके साथ डिस्क्रिमिनेशन करके दिखा दो जरा, ठीक है, जेल में डलवा देगा। तो केस क्या हो रहा है ना कि ऑक्यूपेशनल मोबिलिटी के कारण कहीं ना कहीं आपको क्या देखने को मिलता है कि Caste सिस्टम ब्रेकडाउन हुआ है। तो इस तरह से सोशो इकोनॉमिक रिफॉर्म से पोजीशन ऑफ लैंडलॉर्ड, जमींदार जो थे तो वो Caste सिस्टम को चलाए रखते थे, अब जमींदार और लैंडलॉर्ड ही नहीं रह गए, रेस्ट इन पीस हो गए, तो Caste सिस्टम ब्रेकडाउन हो गया, ठीक है। तो एजुकेशन हो गया, लिटरेसी हो गया, अर्बनाइजेशन हो गया, ऑक्यूपेशनल मोबिलिटी हो गया, इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो गया। So all these factors led to the disintegration of caste system, ठीक है, breaking down of caste system इस कारण से हुआ। और एक पॉइंट ये भी लिख सकते हो आप क्या, कि कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस ने कहीं ना कहीं Caste सिस्टम को क्या किया है, कमजोर किया है। जैसे अब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्लियर कट तरीके से मेंशन कर दिया गया है कि Caste के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते हो, Caste के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते हो, कानूनन अपराध है, तो आप करके दिखाओ डिस्क्रिमिनेशन। तो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन से भी क्या हुआ है, डिसइंटीग्रेशन हुआ Caste सिस्टम का। तो समझ में आया ना, what are the reasons why there is breaking down of the caste system, कैसे सोशो इकोनॉमिक चेंजेस से Caste सिस्टम ब्रेकडाउन हुआ है, सोशो इकोनॉमिक चेंजेस के अलावा सोशल रिफॉर्मर्स और कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन से Caste सिस्टम ब्रेकडाउन हुआ है, समझ गए, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया कि नहीं आया बताओ। हाउएवर डिस्पाइट दिस, ठीक है, इसके बावजूद भी, इतने चेंजेस के बावजूद भी आप क्या देखेंगे, इतने चेंजेस के बावजूद भी आपको देखने को मिलता है, एक एग्जांपल के तौर पे दे रहा हूं, इतने चेंजेस के बावजूद भी आज भी इट्स नॉट लाइक दैट कि Caste सिस्टम या फिर Caste से जो नोशंस एसोसिएटेड है लोगों के, दे हैव कंप्लीटली वैनिश्ड, ठीक है, पूरी तरह से नहीं गए। Caste हायरार्की मतलब कुछ Caste हायरार्की मतलब एक लेडर बनाना, कुछ ऊपर है कुछ नीचे है वो। तो अब अगर मैं आपको आगे का टॉपिक बताऊं तो आगे का टॉपिक क्या कह रहा है, despite this, despite this you have to understand this, क्या कि आदमी जब मैरिज की बात आती है तो सबसे पहले देखते हैं कि लड़की या लड़का हमारी Caste का है या नहीं है, समझ गए, लड़की या लड़का हमारी Caste का है या नहीं है। तो despite this these things do play a very important role, ठीक है। जैसे मैरिज की बात हो गई, caste linkages with economic status, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि Caste सिस्टम में एक समस्या ये भी है कि Caste इकोनॉमिक स्टेटस से जुड़ी हुई है। जैसे अगर आप देखेंगे तो सर्टन अपर Caste ग्रुप्स जो रहे हैं तो उन्होंने इकोनॉमिक फ्रूट्स को ज्यादा एंजॉय किया, तो उस कारण से अपर Caste जो है आज इकोनॉमिकली पावरफुल है, तो वो अपनी इकोनॉमिक पावर का Caste डोमिनेशन में इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं, ये सारी चीजें Caste एंड पॉलिटिक्स के कंटेक्स्ट में देखी, जहां से सवाल ये बनता है मेजरली, क्या यही बनता है कि what are the reasons behind the disintegration of caste system या फिर Caste सिस्टम ब्रेकडाउन क्यों हुआ। अब आ जाओ caste in politics and politics in caste पे, ठीक है। ये दोनों टॉपिक में डिफरेंस क्या है पहले वो समझ लो, ठीक है। इसके लिए आपको एक कहानी सुनाई जाएगी।
अवध किसान सभा के लीडर्स कौन थे? जवाहरलाल नेहरू और बाबा रामचंद्र। सिंपल। चलो अब कहानी सुना जाएगी बबलू की, ठीक है। Bablu OP in the chat, ठीक है। बबलू बोलता है कि हर बार मेरे साथ ही अन्याय क्यों, लेकिन Bablu you are the only person. तो क्या हो रहा है ना, Caste इन पॉलिटिक्स और एक और टॉपिक है पॉलिटिक्स इन Caste, ठीक है। तो अब यहां पे मैं आपको समझाने के लिए बबलू का एग्जांपल लूंगा। बबलू इज द प्रॉप, ठीक है। बबलू एक काल्पनिक कैरेक्टर है, इनका रियल लाइफ से कोई लेना देना नहीं है। अब हो क्या रहा है ना, अगर मैं लिख रहा हूं बबलू इन कार, ठीक है, बबलू इन कार लिख दिया मैंने, इसका मतलब क्या है, बबलू डोमिनेट कर रहा है, बबलू स्टेयरिंग घुमा घुमा के नचा नचा दे रहा है कार को, ठीक है, बबलू के जलवे हैं, ठीक है, गेड़ी मार रहा है बबलू, तो उस तरह से बबलू इन कार में बबलू डोमिनेट कर रहा है। अब अगर मैं कह दूं कार ऑन बबलू, ठीक है, तो अब बबलू की आवाज नहीं निकल रही है, क्यों? क्योंकि बबलू के ऊपर कार चढ़ गई है। अब डोमिनेट कौन कर रहा है? कार, ठीक है। कार ने बबलू को फोन लगा के वो मीम बोला है, ठीक है, समझ गए। तो अब क्या हुआ, अब जैसे अगर आप देखोगे, अब अगर जैसे आप देखोगे क्या कि कार यहां डोमिनेट कर, कार यहां डोमिनेट कर गई बबलू के ऊपर। तो पॉइंट क्या हो रहा है कि अब आपको यह देखना है कि जो शब्द आगे है वो डोमिनेट कर रहा है, जो शब्द आगे है वो डोमिनेट कर रहा है, ठीक है, जो शब्द आगे है वो डोमिनेट <laughs> है, पढ़ो लिखो चुपचाप, ठीक है, जो जो शब्द आगे है वो डोमिनेट कर रहा है। तो यहां जैसे अगर आप देखोगे, यहां क्या हो रहा है, यहां जैसे अगर आप देखोगे Caste इन पॉलिटिक्स लिखा है मैंने, Caste इन पॉलिटिक्स लिखा है, तो Caste इन पॉलिटिक्स में Caste डोमिनेट कर रही है पॉलिटिक्स में, Caste डोमिनेट कर रही है पॉलिटिक्स में। जैसे बबलू इन कार में बबलू डोमिनेट कर रहा है। और अब ये टॉपिक जब हमारा पॉलिटिक्स इन Caste होता तो प्रीफिक्स जो है वो डोमिनेट कर रहा है। कार ऑन बबलू मतलब क्या है कि अब कार डोमिनेट कर रही है बबलू के ऊपर। तो अब यहां पे आप क्या देखेंगे, पॉलिटिक्स डोमिनेट कर रही है Caste में। अब दो मिनट के लिए बबलू को भूल जाओ, टॉपिक को समझो जरा। तो जब मैं ये लिख रहा हूं क्या, Caste इन पॉलिटिक्स, तो हम क्या देखेंगे कि Caste कैसे पॉलिटिक्स में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। और जब हम ये वाला टॉपिक पढ़ेंगे कि पॉलिटिक्स इन Caste, तो हम ये देखेंगे कि पॉलिटिक्स कैसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है Caste में, ठीक है। रेस्ट इन पीस बबलू, हाँ समझ में। तो जो प्रीफिक्स रहेगा वो डोमिनेट करता है, हम ये समझेंगे, ठीक है, जो प्रीफिक्स रहेगा वो डोमिनेट करेगा, उस हिसाब से समझना है। तो पहला टॉपिक क्या है आपका, Caste इन पॉलिटिक्स। पहला टॉपिक क्या है, Caste इन पॉलिटिक्स, ठीक है, समझ में आ गया ना। टॉपिक समझना था, टॉपिक समझ लिया तो आधा काम हो गया आपका। पहला टॉपिक है Caste इन पॉलिटिक्स। तो जैसे हम देखें कि domination of caste in politics can take various forms. कैसे? सबसे पहला चीज, caste composition of a constituency and nomination of candidates accordingly, ठीक है। Caste ऐसे डोमिनेट करती पॉलिटिक्स में कि जब भी किसी पॉलिटिकल पार्टी को किसी कैंडिडेट को टिकट देना होता है किसी एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में कि चुनाव आने वाले हैं कि इस जगह से किसको चुनाव में टिकट दी जाए पार्टी के द्वारा, तो पार्टी क्या करती है, ये देखती है कि वहां पे किस Caste के लोग ज्यादा रहते हैं। क्यों? पॉलिटिकल पार्टीज को ऐसा लगता है कि अगर मान लो किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में यादव Caste के लोग ज्यादा हैं, तो यादव लोगों को हम क्या करते हैं, टिकट देते हैं, उसके जीतने के चांसेस ज्यादा रहेंगे, समझ रहे हो। तो इस तरह से Caste कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है पॉलिटिक्स में कि Caste कंपोजिशन देखा जाता है उस कॉन्स्टिट्यूएंसी का, and the nomination of candidates takes place accordingly, और उस हिसाब से कैंडिडेट्स का नॉमिनेशन होता है, ठीक है। फिर जैसे दूसरा देखोगे तो political parties and candidates appeal to the caste sentiments to muster support, ठीक है। अब आप देखेंगे क्या कि कोई पॉलिटिकल पार्टी अगर राजस्थान में चुनाव प्रचार के लिए जा रही है तो सबसे पहले जाते से क्या करेगी, महाराणा प्रताप को नमन करेगी। क्यों? क्योंकि उन्हें पता है कि अगर इनके आगे नमन नहीं किया तो यहां जीतना मुश्किल नहीं है, मतलब यहां जीतना बहुत मुश्किल है, समझ रहे हो। तो क्या हो रहा है कि political parties and candidates appeal to the caste sentiments. Maharashtra में अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी गई तो वो क्या करेगी, वो पॉलिटिकल पार्टी देखेगी कि मराठाओं का राज्य है तो जय छत्रपति महाराज शिवाजी महाराज, इस तरह से वो क्या करेगी कि मराठास के Caste सेंटिमेंट को अपील करेगी पॉलिटिकल पार्टी, क्योंकि उन्हें पता है कि caste plays a very important role in political parties, ठीक है। पॉलिटिक्स में Caste एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, समझ गए। तो इस तरह से ये दूसरी चीज दर्शाती है कि caste plays a very important role, caste in politics. तीसरा तीसरा जैसे अगर आप देखोगे तो यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी के चलते अब क्या हो गया है, principle of one vote and one one person one vote का प्रिंसिपल जो यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी के चलते आ गया, क्या हो गया बोर्ड को, ठीक है। यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी के चलते principle of one person one vote है, जब सारे लोगों के इक्वल वोटिंग राइट है तो अब इन्हें समझ में आ गया कि कोई भी Caste हो, चाहे अपर Caste हो चाहे लोअर Caste हो, किसी Caste को छोड़ नहीं सकते क्योंकि हर Caste एक साथ एकजुट होकर वोट करती है। तो इसके चलते क्या है, इसके चलते this has brought new consensus among the caste that were earlier treated inferior and low. पहले जिन Caste को इंफीरियर और लो कंसीडर किया जाता था, अब उन Caste को भी आपको क्या देखने को मिलता है, पूरा इंपॉर्टेंस दिया जाता है, क्योंकि हर पार्टी समझती है कि caste plays a very important role in politics. तो अब इतने तीन पॉइंट, तीनों पॉइंट समझ में आया था क्यों थम्स अप, ठीक है, कि how caste plays a very important role in politics. Politics तो Caste कंपोजिशन देखी जाती है with before distributing the tickets, nomination के पहले। दूसरा, पॉलिटिकल पार्टीज सपोर्ट मस्टर करने के लिए Caste का यूज करती है। तीसरा कि यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी के चलते अब no caste can be left alone, her Caste की इंपॉर्टेंस है पॉलिटिक्स में, ठीक है, समझ गए। अब इतना समझने के बाद तो ऐसा लगता है सर कि चुनाव कुछ नहीं है, चुनाव सिर्फ क्या है, Caste से ही ड्रिवन है, एवरीथिंग इज, ठीक है, everything is related to caste only in politics. Politics में everything is caste centric only, politics is all about caste only, ऐसा लग सकता है हमें, लेकिन ऐसा है नहीं, ठीक है। हर वो चीज जैसी लगती है वैसी होती नहीं है, ठीक है। तो अब जैसे अगर आप यहां देखोगे तो यहां पे काउंटर आर्ग्यूमेंट क्या है, काउंटर आर्ग्यूमेंट मतलब उसके अगेंस्ट में काउंटर आर्ग्यूमेंट क्या है, काउंटर आर्ग्यूमेंट किसके अगेंस्ट में, इन पॉइंट्स के अगेंस्ट में कि Caste ही पॉलिटिक्स है, ठीक है। तो उसके अगेंस्ट में काउंटर आर्ग्यूमेंट ये है, काउंटर आर्ग्यूमेंट समझना एक एक करके कि no parliamentary constituency in the country has a clear majority.
माना कि एक पॉलिटिकल पार्टी ये जरूर देखती है कि किस Caste के लोग, किस Caste के लोग ज्यादा है किस कॉन्स्टिट्यूएंसी में। हर पॉलिटिकल पार्टी ये देखती है कि किस Caste के लोग ज्यादा है किस कॉन्स्टिट्यूएंसी में। लेकिन कोई एक भी कंट्री, मतलब कोई एक भी कॉन्स्टिट्यूएंसी पूरी कंट्री में ऐसी नहीं है जहां पे सिर्फ एक Caste के लोग ही मेजोरिटी में है, ठीक है, क्योंकि हर कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर मल्टीपल Caste होती है। ये हो सकता है कि एक Caste थोड़ी ज्यादा हो, लेकिन क्लियर कट मेजोरिटी एक ही Caste के लोग की हो एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में, ऐसा संभव नहीं है। दूसरी चीज क्या है, अगर मान लो, अगर मान लो क्या हो गया कि है भी, फॉर एग्जांपल मान लो कि किसी एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में किसी एक Caste के लोग, सपोज जाट जो है तो एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में सबसे ज्यादा है, ठीक है, तो यह भी होगा कि जरूरी नहीं कि बीजेपी पूरे जाट के वोट जीत लेगी या कांग्रेस पूरे जाट्स के वोट जीत लेंगी, ठीक है। No party win the votes of all the voters of a caste और अ कम्युनिटी। कोई भी एक पॉलिटिकल पार्टी ऐसी है ही नहीं जो उस Caste के पूरे वोट ले रही हो। यह तय है कि पूरी जो Caste के लोग हैं तो कुछ लोग किसी एक पार्टी को सपोर्ट करते होंगे, कुछ लोग किसी दूसरी पार्टी को, ठीक है, ये हो गया। दूसरी चीज क्या है, अगर मान लो, अगर मान लो ये भी हो गया कि एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है, चलो मान लो कॉन्स्टिट्यूएंसी नंबर ए, ए मान लेते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन नंबर वन मानते हैं, नंबर में वन आएगा ना, कॉन्स्टिट्यूएंसी नंबर वन मान ली, उसमें क्या हो रहा है, उसमें सारे मेजोरिटी में राजपूत से फॉर एग्जांपल, और ऐसा मान लिया कि सारे राजपूत एक ही पॉलिटिकल पार्टी को वोट देते हैं, ठीक है, मतलब ए, अपने ही कैंडिडेट को वोट देंगे मान लिया। अब होगा क्या, अगर ऐसा है तो बीजेपी भी कांग्रेस, अ, क्या करेगी, एक राजपूत कैंडिडेट उतार देगी, और कांग्रेस भी राजपूत कैंडिडेट उतार देगी, आम आदमी पार्टी भी राजपूत कैंडिडेट उतार देगी। तो अब बताओ, अब व्यक्ति तो एक ही वोट दे पाएगा ना, व्यक्ति तो एक ही वोट दे पाएगा। तो मेनी पॉलिटिकल पार्टीज में put up candidates from the same caste if that caste dominate the electorate in the particular constituency. अगर एक Caste कहीं डोमिनेट कर भी रही है ना, तो सारी पॉलिटिकल पार्टी उसी Caste के कैंडिडेट को टिकट दे देगी। तो इस सेंस में आपको क्या देखने को मिलता है, इस सेंस में आपको देखने को मिलता है कि caste do plays a very important role in politics, but politics is all about caste. This is wrong, this is wrong. In fact आपको यह भी देखने को मिलता है कि आज जो पार्टी रूल कर रही है किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में, वो पार्टी कल हारेगी भी, वो पार्टी कल हारेगी भी, मतलब जो सिटिंग एमपी और एमएलए हैं तो they frequently lose elections in our country. This shows या फिर दिस प्रूव्स क्या कि लोग जो हैं जिन्होंने आज जैसे वोट दिया वो कल वैसे वोट नहीं देंगे, वो अपना वोटिंग ओपिनियन बदल लेते हैं, वो अपना वोटिंग ओपिनियन बदल लेते हैं। क्या यहां तक सारी चीजें आपको क्लियर है? अगर सारी चीजें क्लियर है तो अगले क्वेश्चन पे एक सवाल आएगा और एक सवाल के साथ साथ में एक बार रिकैप करवा देता हूं मैं आपको, ठीक है। Caste इन पॉलिटिक्स में हम ये देख रहे हैं कि डोमिनेट कौन कर रहा है, Caste कर रहा है पॉलिटिक्स में। कैसे? तो पॉलिटिकल पार्टीज Caste कंपोजिशन देखती है किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी का बिफोर गिविंग द टिकट और before the nomination of the candidate. They muster the caste sentiments to get the vote, ठीक है, support of the people of that caste. तीसरा क्या है, due to the universal adult franchise they can not leave any caste, ठीक है, all the caste plays a very important role for them, ठीक है। तो जो Caste एक समय पे लो और इंफीरियर कंसीडर की जाती है तब उनकी भी उतनी वैल्यू है, ठीक है। तो दिस This scenario gives us the picture, uh, this scenario gives us the rationale that politics is all about caste, but it is not like that. There are counter arguments, क्योंकि कोई भी पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी की क्लियर कट मेजोरिटी नहीं है, ठीक है। अगर है भी तो सारे एक ही Caste के लोग एक ही पार्टी को वोट दें वो भी तय नहीं है, और अगर दे भी रहे हैं तो मल्टीपल पार्टीज उसी Caste के कैंडिडेट को उतार सकती है। और इनफैक्ट हमें यह देखने को मिला है क्या कि रूलिंग पार्टीज के जो सिटिंग एमपीज और एमएलएज है वो हारते हैं। इसका मतलब क्या कि लोग अपने वोटिंग पैटर्न को चेंज करते हैं, ठीक है, ठीक है, लोग अपने वोटिंग पैटर्न को चेंज करते हैं, ठीक है। और अब किसी भी Caste को अपने दिल पे नहीं लेना इतनी जोर से। Examples given over here are just, just to make things easy for you, ठीक है, कि आपको समझ में आ जाए, लड़ने मत लगना है आपस में, ठीक है। Very scared of boards, boards कोई भूत थोड़ी ना जो डर रहे हो तुम। डरोगे तो भी फेस करना है, नहीं डरोगे तो भी फेस करना है। बढ़िया एक माउंटेन ड्यू पियो और आगे बढ़ो। कैमरा टिल्ट है, टेढ़ा है क्या कैमरा थोड़ा सा? हाँ संदीप पकड़ा गए हो तुम, चलो ठीक है आगे बढ़ते हैं। In India the literacy rate among women is significantly lower than men, ठीक है। The patriarchal system in India gives more value to the education of male child who carries on the family name. सही है। Both A and R are true. India में लिटरेसी रेट वुमेन का कम है, कारण उसका यही है कि, कि पैट्रियार्कल सिस्टम जो है ना, तो वहां पे education of male child is given more importance, तो A is the right answer, A is the right answer, ठीक है, समझ गए? आ जाओ। On 27 we are having our SST paper, Saint Joseph Coed School. All the best to everyone from Saint Joseph. ठीक है, 26 तारीख तक हमारे 10 chapter हो जाएंगे, ठीक है। Is casteism practicing same as caste in politics? Casteism practicing same as caste in politics? Yes, you can say. अब आ जाओ कार ऑन बबलू, बबलू की आत्मा को एक बार फिर जिंदा किया जाए तो पॉलिटिक्स इन Caste में क्या हो जाएगा? अब डोमिनेट क्या कर रहा? पॉलिटिक्स, मतलब how politics is played with caste, समझ गए? How politics is played with caste, वो वाला पार्ट अब यहां आ जाएगा। How politics is played with caste, वो वाला पार्ट आ जाएगा, समझ गए? पॉलिटिक्स इन Caste. तो अब जैसे आप क्या देखते हैं कि politics too influences the caste system and caste identities. ऐसा नहीं है कि सिर्फ Caste पॉलिटिक्स में इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है, ठीक है। पॉलिटिक्स भी क्या करती है, पॉलिटिक्स भी Caste को इन्फ्लुएंस करती है, Caste सिस्टम को तोड़ती मरोड़ती है, ठीक है।
तोड़ती मरोड़ती है। तो ये स्टेटमेंट जो ये क्वेश्चन बन के आता है कभी-कभी एग्जाम में, क्या कि it is not politics that gets caste ridden, मतलब it's not just caste in politics. Simple करो तो सिर्फ Caste इन पॉलिटिक्स ही नहीं चलता है, it is not politics that gets caste ridden या फिर Caste डोमिनेट करती है पॉलिटिक्स पे, ऐसा नहीं है। It is the caste that gets politicized, often the caste gets politicized, मतलब Caste को भी तोड़ मरोड़ देती है कौन? पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स भी डोमिनेट करती है Caste के ऊपर, वो चीज है। ठीक है, यहाँ पे बस ये टॉपिक में इतना ही समझना कि कौन कहाँ डोमिनेट कर रहा है। पॉलिटिक्स इन Caste में पॉलिटिक्स कैसे Caste के साथ खेली जाती है और Caste इन पॉलिटिक्स में कैसे Caste पॉलिटिक्स के साथ खेल लेती है। ठीक है, ये चीज है। तो अब अगर हम जैसे देखें तो how politics is playing a dominant role in the caste system या फिर how politics is influencing the caste system. तो each caste group tries to become bigger by incorporating within the neighboring caste और sub caste which were earlier excluded from it. तो इस तरह से पॉलिटिक्स होती है। कैसे कि हर Caste ग्रुप अपने आप को बड़ा बनाना चाहता है, जितना बड़ा Caste ग्रुप रहेगा उतना ज्यादा पॉलिटिकल पार्टीज का ध्यान रहेगा उस Caste ग्रुप की तरफ। तो हर Caste ग्रुप क्या करता है, अपने आजू बाजू के नेबरिंग Caste है ना, मतलब Caste अलग अलग है। जैसे कि एग्जांपल देता हूं, Caste अलग अलग होती है बहुत सारी, ठीक है। जैसे ब्राह्मण्स की अगर बात करें तो ब्राह्मण्स के अंदर क्या है, मल्टीपल Caste होंगी, लेकिन सारे ब्राह्मण को अखिल भारतीय ब्राह्मण परिषद बनाने की कोशिश की जाएगी। क्यों? क्योंकि उन्हें पता है कि संगठित रहेंगे, यूनाइटेड रहेंगे तो बड़ा वोट बैंक दिखेगा, बड़ा वोट बैंक दिखेगा तो पॉलिटिकल पार्टीज की नजर ज्यादा आएगी हमारे ऊपर। ठीक है, तो इस तरह से हर Caste ग्रुप अपने आप को बड़ा बनाना चाहता है by incorporating the neighbouring caste और sub caste which were earlier excluded. पहले ऐसा बोल दिया जाता था नहीं शादी करने के बारे आएगी नहीं ये तो वो वाले ब्राह्मण है, ये तो वो वाले ब्राह्मण है, ये तो वो वाले ब्राह्मण है, लेकिन जब वो वोट बैंक की बात आती तो अखिल भारतीय ब्राह्मण परिषद बनाएँगे। समझ गए? तो केस क्या हो रहा है, केस समझ में आया आपको कि किस तरह से हर Caste group tries to become bigger and bigger so that they can attract more and more attention of the political parties. तो this is how the politics is played in caste. समझ गए? समझ गए तो बताओ। दूसरा तरीका, various caste groups are required to enter into a collision with other group और communities and thus entering into a dialogue and negotiation. ये पॉइंट भी समझना, ये पॉइंट भी क्लियर कट तरीके से बताता क्या कि ऐसे भी पॉलिटिक्स की जाती Caste के साथ में कि दो अलग-अलग Caste ग्रुप, एक जमीन एक आसमान है, लेकिन दोनों एक साथ हाथ मिलाते हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें लगता है कि हम दोनों एक साथ आएँगे तो हम पॉलिटिक्स में ज्यादा क्या कर पाएँगे, वोट बैंक को अपील कर पाएँगे। एक एग्जांपल देता हूं, जैसे उत्तर प्रदेश की राजनीति में क्या होता है, दलित मुस्लिम यूनिटी की बात की जाती है। अब Dalit and Muslims both are the, अगर Caste स्ट्रक्चर के हिसाब से देखा जाए तो Caste छोड़ो, both the categories belong to different religion, लेकिन पॉलिटिक्स के नाम पे दलित मुस्लिम यूनिटी की बात की जाती है। ठीक है, तो वो क्या देखने को मिल रहा है आपको, वो देखने को मिल रहा है कि groups tries to enter into collision so that they can attract more and more political appeals. तीसरा जैसे अगर आप देखोगे तो new kinds of caste groups have come up in the political arena like backward and forward caste group. ठीक है, और अब क्या है कि जो Caste ग्रुप एग्जिस्ट नहीं करते वो भी आ गए, बैकवर्ड Caste बना दी, फॉरवर्ड Caste बना दी, ताकि एक शब्द में पूरी की पूरी कैटेगरी को हम क्या कर सके, अंदर ले सके, अपने पूरी की पूरी कैटेगरी को एड्रेस कर सके। ठीक है, तो क्या हो रहा है कि बैकवर्ड एंड फॉरवर्ड Caste ग्रुप्स आ जाते हैं इस तरह से, ठीक है। न्यू Caste ग्रुप्स का इमरजेंस आपको तीसरा पॉइंट देखने को मिल गया। So all these points prove how politics plays a very important role in caste, ठीक है, how politics is played with the caste. अब पॉइंट ये आता है, इज देयर एनी एडवांटेज? मैंने आपको नेगेटिव एडवांटेज बता दिए, पॉजिटिव भी बता दिए, अभी बताया नहीं मतलब बताऊंगा। तो जो स्टार्टिंग में बताया था कि politics is something, politics and caste is something which is having both positive and negative. तो पॉजिटिव क्या है पता है कि जब Caste इश्यूज को पॉलिटिक्स में हाईलाइट किया जाता है ना, तो एक समय तक जिन Caste ग्रुप्स ने डिस्क्रिमिनेशन फेस किया, सो कॉल्ड लोअर Caste जो रही, तो उन Caste ग्रुप्स को क्या मिलता है, मौका मिलता है आगे आने का, ठीक है। जब क्या होता है कि this help the people from Dalits and OBC caste to gain better access to the decision making, ठीक है। जब पॉलिटिक्स में Caste को हाईलाइट किया गया, ठीक है, तो Caste के हाईलाइटिंग से या फिर Caste के इशू को उठाने से यह हुआ कि जो एक समय पे जैसे दलित हो गए, ओबीसी Caste के लोग हो गए, तो जो लोग डिप्राइव्ड रहे रिसोर्सेज से, डिसीजन मेकिंग में पावर नहीं रही, उनको मौका मिला है फोरफ्रंट पे आने का। लेकिन इसी का नेगेटिव एडवांटेज भी है। नेगेटिव एडवांटेज क्या है Caste को पॉलिटिक्स में हाईलाइट करने का, कि जो जरूरी मुद्दे हैं, जो इंपॉर्टेंट प्रेसिंग इश्यूज हैं, एजुकेशन, हेल्थ, डेवलपमेंट, उनसे हटा के लोगों को Caste के नाम पे लड़वाते रहते हैं, ठीक है। तो still this can divert attention from other important issues like poverty, development, corruption, ठीक है, और लोगों को Caste में लड़ाते जाएंगे कि उनकी Caste को वोट नहीं देना, अपनी Caste को जिताना है, Caste Caste, ठीक है। और उतने में क्या हो जाता है, कोई जीत के चले जाता है, फिर पांच साल बाद आता है वो वापस लड़ाने के लिए, ठीक। तो this is the case, positive negative सारा एस्पेक्ट सब कुछ बता दिया है। Now tell me, are the things clear till here? Repeat please. क्या रिपीट करूं बाबू सिद्धार्थ, इसमें बताओ। हाँ एक बार रिपीट कर देते हैं। आज 250 के हो जाएंगे, लेट्स सी, 247 है अभी, मंजिल थोड़ी सी तीन कदम दूर है, कर देते तो बढ़िया है। रिपीट कर देते हैं एक बार और। पॉलिटिक्स इन Caste जो है, तो पॉलिटिक्स इन, इसका रिकैप दे रहा हूं पॉलिटिक्स इन Caste का क्या हो रहा है। पॉलिटिक्स इन Caste में हम क्या देख रहे हैं कि how politics plays a very important role in caste. Politics कैसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है Caste में, वो समझा रहे हैं हम आपको। तो आपको यह देखने को मिलता है कि दो अलग-अलग, मतलब जैसे एक Caste ग्रुप है तो वह Caste ग्रुप क्या करता है, अपनी नेबरिंग Caste को या फिर सब Caste को अपने साथ जोड़ने की कोशिश करता है। क्यों? क्योंकि उसको पता है कि जितना बड़ा Caste ग्रुप होगा उतना एडवांटेज रहेगा, ठीक है। तो ये पहला पॉइंट हो गया कि how neighbouring caste groups tries to, how the caste group, caste group tries to become a bigger and bigger unit by incorporating the neighbouring और सब Caste ग्रुप। दूसरा क्या होता है, Caste ग्रुप्स कोलिजन्स में आ जाते हैं। दो अलग-अलग Caste ग्रुप के लोग होंगे लेकिन वो एक साथ आ जाते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि इससे हमको पॉलिटिकली फायदा होगा, ठीक है, बड़ा Caste ग्रुप दिखा देंगे। Emergence of new caste group, नए नए Caste ग्रुप्स इमर्ज होकर आ जाते हैं आपके सामने जो कि एग्जिस्ट ही नहीं करते। जैसे फॉरवर्ड Caste बना दी, बैकवर्ड Caste बना दी, सिर्फ पॉलिटिकल मोटिव के उससे, सिर्फ पॉलिटिकल मोटिव के उससे कि पॉलिटिकली उनको गेन हो जाए। तो how politics is played with caste, या फिर it is not that the caste, it is not the politics that gets caste ridden, it is the Caste that gets politicised, तो मतलब ये है कि कैसे पॉलिटिक्स Caste के साथ खेली जा रही है, ठीक है। अब इसका पॉजिटिव है और नेगेटिव है। पॉजिटिव ये है, समझ लो, Caste एंड पॉलिटिक्स का पॉजिटिव क्या है कि जो एक समय पे डिप्राइव्ड कम्युनिटीज रही है, दलित, ओबीसीज, ठीक है, जिनको पहले राइट्स नहीं था, डिसीजन मेकिंग में उतना पार्टिसिपेशन नहीं था, तो they get a chance to come to the forefront, ये पॉजिटिव हो गया। नेगेटिव ये है कि Caste को जब पॉलिटिक्स में एक्सेसिवली हाईलाइट किया जाता है ना, तो it is done to divert the attention from other important issues. Politics में issues development, corruption, education, health, ये होना चाहिए। तो इनसे इश्यूज, इन इश्यूज से डायरेक्ट, अ, डाइवर्ट करने के लिए Caste का पत्ता खेला जाता है, ठीक है। कल जिन जिन का पेपर है तो ये हाथ में से ऐसे चमत्कार निकलता हुआ तुम्हारे ऊपर ऐसा पूरा, अ, प्रकाश आते हुए आशीर्वाद मिल रहा है, क्या कृपा आना शुरू हो गई है? ठीक है। कौन सी बुक लें दोनों में से? देखो दोनों में से आपको ये समझो किस चीज की रिक्वायरमेंट, अगर chapter वगैरह सब समझ लिया बहुत अच्छे से तो पतली वाली किताब ले लो, क्वेश्चन उसमें मिल जाएंगे, ठीक है। क्लियर है? गिव मी अ थम्स अप अगर यहां तक चीजें क्लियर है। आज का chapter लंबा हो गया। Telegram चैनल हमारा टीम डीएसआर, कूद पड़ो, बस ये सेशन खत्म हुआ और मैंने तुम्हें पीडीएफ दिया है, ठीक है। Do you think that due to the reservation of ST, SC and OBC, generals are facing the most? देखो, reservation is not the bad thing. The manner in which reservation is used by the political party and politics, ठीक है, that is bad, ठीक है, that is bad. तो रिजर्वेशन अपने आप में कंसेप्ट गलत नहीं है, उसका तरीका जिस तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है वो गलत है। आज एग्जाम फोड़ दिया, बहुत बढ़िया। कल हमारा लास्ट डे होगा, तो आज के सारे टास्क हुए कंप्लीट, ठीक है। तो Gender Religion Caste हो गया कंप्लीट। कल वाटर रिसोर्सेस करेंगे, कल वाटर रिसोर्सेस का आपको एग्जाम पैक भी मिल जाएगा और कल इसको chapter को रिवाइज भी कर लेंगे। परसों के दिन स्पेशल सेशन रहेगा मैप का, इतने 10 chapter का जो मैप आना है वाला वो, ठीक है, समझ गए, क्लियर है? आ गई कृपा, बहुत बढ़िया, पहुंच गई। एग्रीकल्चर का भी मैप करवा देना, एग्रीकल्चर chapter का मैप चाहिए तुम्हें? एग्रीकल्चर chapter अब अभी पढ़ा नहीं ना अपन ने। स्टीरियोटाइप बाबू मैंने आज देखो आज क्लास में 3 बार बताया, मैं इसीलिए बोलता हूं कि शुरू से आप आओगे ना तो कंफ्यूजन नहीं रहेगा। जब आप किसी भी एक कम्युनिटी के बारे में, इंसान के बारे में, ग्रुप के बारे में प्री कंसीव्ड नोशन बना लेते हो कि पहले से सोच लेना, वो स्टीरियोटाइप्स होता है कि नहीं ये तो ऐसे ही है, ये तो गंदे ही है, ये तो, अ, अ, अनपढ़ ही है, ये तो, तो वो स्टीरियोटाइप बनाना होता है कि आप एक कुछ ऑब्जर्वेशंस के बेसिस पे ग्रुप के लिए एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग बना लेते हो, प्री कंसीव्ड नोशंस क्रिएट कर लेते हो। सादिक सफा, स-, सादिक सैफी, आज मेरा birthday, happy birthday, wish you a very happy birthday Sadiq.
ठीक है, ओके। चलो तो आज का कार्यक्रम यहां समाप्त करते हैं, मिलेंगे हम कल, तब तक अपना ध्यान रखो, पढ़ते रहो, मुस्कुराते रहो, ठीक है। अभी के लिए साइन ऑफ करता हूं, किधर गया, signing off with this, together we can, we will, thank you, thank you.